लगभग लगभग बताया है अब कोई अपने आप से तॉलता है यह उसकी बिचारे की मजबूरी है रám राज जी की अगर वो कल्पना कोई अपने नाम लिया है पवित्र मुझ से हम बोलेना नहीं चाहेंगे एगर कोई राम राज जी को अपने उससे तॉल रहा है वो बिचा कि मजबूरी हो तौलना भी चाहिए बड़ों की सहारे से ही छोटे लोग अपनी इज़िद बचाते हैं अब अंध विश्वास को बढ़ावा देते हैं आप लोगों को अपने औरा में उल्जा देते हैं और फिर उनका धर्म परिवर्तन करा देते हैं पहली बात तो हम धर्म परिवर्तन नहीं कराते दूसरी बात हम कोई अंध विश्वास नहीं फैलाते हैं इस देश में चादर चड़ाना सृध्धा है इस देश में केंडल जलाना सृध्धा है इस देश में हली उल्ला कहके एक व्यक्ति को पकड़कर 25 व्यक्ति में करंट पास हो गया है अदबुद्देश हैं यह मूँ लोग लाते कहां से हैं अदबुद्ध विचारधारा है लोगों की हमने कभी यह नहीं कहा कि हम चमतकारी हैं हम आज कहते हैं हमारे पास कुछ भी नहीं हनमान जी के पास सब कुछ लेकिन इतना कहते हैं कि अगर आप कहते हो क कि भगवान नहीं होते ही शुर कि दिब्ब सक्तियां नहीं होती है हमने अनभाव कि आए चले आये कभी बागे सो धाम बैलकम टू यू आरोप फिर लगता है दूसरी तरफ से कि अंध विश्वास को बढ़ावा देना है अंध विश्वास विश्वास में बारीक लाएं बता करें दीपक जलाना भी अंध विश्वास अगर हनमान चालीसा पढ़ना अंध विश्वास किसी को लग रहा हनमान जी की अश्ट सिद्धियों का प्रचार करना अगर अंध विश्वास किसी को लग रहा तो उसमें अमीस दिवगन जी भी अंध विश्वास ही है क्योंकि वो यह चलता रहता है हम कोई फरमाईसी प्रोगाम है कि किसी ना फरमाईस की यह हम गाना बजा दे आपकी तरफ से ऐसी भावना चली जाती है कि आप बिमारों का इलाज कर देते हैं तो फिर दूसरी तरफ से कहा जाता है कि अस्पिताल बंद कर देजिए धिरेन शास्तित के पास भरोसा है और किसी का है और ये चौपाई अगर चमतकार कर देती है इसमें दोसी हम क्यों तुलसिदाज जी की उपर आरूप लगाई है हमारे भगवान हनवान जी भी बूटी पर भरोसा करते लाय सजीवल लखन जी आई अगर ओमेसी जी आपके पास है अरजी लगवाने के आना चाहिए उनको सदगुद्धी सबको होनी चाहिए हम तो कहते हैं कि आप खबर बैजो जिन जिन को आना को सब का स्वागत alors, किस किस का अपने परचा मताब नेताओं में राहूल गांधी जी का परचा कोला कञ आ या और जी NE. यहारी कोई निजी आस्था से परचा नहीं बनता है उनकी पेरना से परचा बनता है यह परचे की कहानी क्या है कुछ भी नहीं यह आद कभी महरसी बालमीग जी के समय से चल रही परंपरा लोगों ने अब जाना है कभी अगर आज हमारे दादा गुरू जी होते तो लोग में मीडिया नहीं थी हमारे दादा गुरू तो आप समझाओ हमारे बाप के बाप हैं वो हम जब इतने खतर ना के तो वो कितने नहीं हों लेकर यहां पर कई लोग हैं जो अपने परचे खुलवाना चाहते हैं बिलकुल आना चाहिए यही कहना चाहेंगे बागे शुरधाम प्रेमपूरवक आओ परचा तो एक बहाना है असलियत में सब को हनमाइन जी का बना है सवाल सवाल को पूछना चाहता है तो पूछे जी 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 आई एम नोट बागे सुधाम सरकार, लोग जानते हैं, तो आप तो कुछ भी कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, प्राथना कर सकते हैं, कि आप ने जो बात रखी धर्म निर्पेक्ष के बारे में बहुत हिंदू, तो धर्म तो जो है मेरे क्यार से हिंदू, मुसलिम, इसाई उससे भी बड़ा शबद है, उसको हम एक बात कर सकते हैं, पहली बात तो आपने हमको बहुत कम सुना है, आप हमको बहुत सुनियेंगा, इंदू का मतलब कोई एक बिसेश संपरदाय नहीं, इंदू का मतलब हिंसा को दमन करने पर जो भरोसा रखता है, वो हिंदू जी, चलिए अब एक सवाल जवाब का एक और, जो हिंसा के खिलाब, वो हिंदू, हिंसा जिसे पसंद ना हो, वो हिंदू स्वामी जी, समाजबादी पार्टी के एक बड़े नेता हैं, जो रामचरित मानस को लेकर भी क्या कुछ कह रहे हैं, हमने सुना है, और वो आपके बारे में कहते हैं, वो कहते हैं, मैं ऐसे ढोंगी पाखंडियों के पास जाना पसंद नहीं करता, अभी कुछ धरमाचारिय जो के ढोंग और पाखंड सामने आए हैं, एक-एक, एक से एक बड़े हत्यारे बैठे हैं, और वो ये भी कहते हैं कि आपको तुरंद गरफतार कर लेना चाहिए, अगर हमने इस देश में कानून है, इस देश में संबिधान है, इस देश में नीती है, अगर हमने कोई गु अगला सवाल मेरा ये है कि क्योंकि देश में राजनीती की बात होती है, और आपने 2024 का जिकर किया था, कि अब हम 2024 की तैयारी कर रहे हैं, क्या तैयारी कर रहे हैं, इंदू राष्ट की पर 2024 में चुनाव भी है चुनाव से हमारा कोई लेना देना नहीं, इधर तो नित्य चुनाव है अज़क एक बात बताईए, बागेश्वर रधाम में आप रहते हैं, दिरेशास्त्री, आपको डर लगता है? किसी के बाप से नहीं तो कभी डर नहीं लगता कि देखिए अब आब आपका दरें किसके बाप से हमने ना तो किसी के बाप के बैल छोड़े हैं, ना किसी के मकान पर कबजा किया, ना हमने जमीन छोड़ाई, ना किसी से दान लिया तो किसके बाप से डरें हम बाटने बैटे हैं तो सिर्फ अन्मान जी से डरते हैं पाप से डरते हैं हमारे द्वारा कोई ऐसा कृत न हो जाए जिससे धर्म को नीचे देखना पड़े इससे डर लखता है लेकिन एक विशे है जो कि बहुत महत्पूर्ण है और ये विशे मेरे दिल के भी बड़ा करीब है और मैं इस पर सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ राम चरित मानस को लेकर बहुत सारी बयान बाजी हुई किसी ने उसको नफरत वाला गरंट कहा जिसने आपको भी जेल भेजने की बात कही उसने भी उसको नफरत वाला गरंट कहा मैं स्वामी पर साथ मौरिया की बात कर रहा हूँ और एक बिहार के मंत्रिये उन्होंने भी कहा और किसी ने इसको महिला विरोधी, किसी ने इसको दलित विरोधी कहा, इस या कहते हैं, इस देश में ऐसे लोगों की बात करना ही पाप है, राम के देश में राम के विरोधी की बात करना सीधी सी बात है, कि उसको बार-बार प्रोडूस करना है, बार-बार उसको आगे अप् हरी हर निंदा सुने जो काना हो ही पाप गव घात समाना माता पिता भगवान सिव भगवान विश्णू की निंदा करने वाले ब्यक्ति को सुनना और उसको देखना गोहत्या बराबर पाप आपने दावा किया था कि आपके खिलाफ विदेश से प्लैनिंग हो रही है और आपके विरोधी विरोधीयों की संख्या देश के उस पार बढ़ती जा रही है आप पाकिस्तानियों की भी हिट लिस्ट पे हैं क्या आपको लगता है कि आपकी सुरक्षाब होनी चाहिए साधु संत के तुम रखो वारे असुर निकंदन राम वैसे तो उन्होंने हमें सिकॉर्टी दे रखी है सुरी हनमान जी नहीं लेकिन लॉकिक बिवहार में अगर किसी को गर्राट है तो उसके लिए अगर कोई विवस्ता हो और है तो कोई दोस नहीं है या कोई बुराई नहीं सब को डर देखो इस देश में कल तक हम कथा कर रहे थे दरवार लगा रहे थे कभी बात नहीं उठी है जब से पुर्जोर तरीके से कन्वरजन को रूखा सबसे लोगों को जलन बूखा, सबसे नएनए प्लापिए आपके खिलाफ है पूरी प्लांटिट लोगों का आणा, धरवार में चिला आ nå, आभी कुछ दिन पहले एक प्लांटिट व्यक्ति का पूल खोला दरवार में ही, वो 20 दरवार में चिला पड़ा, धाम पे भी प्लानेट लोग आना, ये छोटा सा, एक छोटा सा विवाद बहुत बड़ा बना देना, ये सिर्फ और सिर्फ बागेश्वर धाम की जो सेवक हैं, जी, उनको गिराने का एक बहुत बड़ा सडेयंतर चल रहा, क् क्योंकि जो करोड़ों रोपए, धर्म परिवर्तन कराने में खर्च कर सकते हैं, तो वो धीरंद्र कृष्ण के उपर क्यों नहीं कर सकते हैं, सचाई ये है, क्योंकि उन्हें डर है कि उनके मिसन को फैल हम करें, मैं एक सवाल पूछता हूँ, आप इसाईयों के खिलाफ हैं बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, तो सारी घर बापसी तो वहीं से हो रही है, फिर वही वाद, धर्म परिवर्तन बो कराएं, हम तो घर बापसी करवा रहे हैं, चलिए अगला राउंड और ये आखरी राउंड भी है, और इस राउंड में मैं आपको कुछ क्रिया उस पर लूँगा, इस राउंड की शुरुबात करते हैं, और पहरी तो तस्वीर आ रही है, आपका वाकई दिल खुश हो जाएगा और अब अपनी गदी से भी खड़े हो जाएंगी, जो तस्वीर में दिखाने जा रहा हूं, वाकई मैं करो, ये तस्वीर आप दे आते हैं आप गुरुजी के बारे में अपने, बस जो पूछते थे आज तक की चमतकार क्या है ये है, जिनके नेत्र नहीं है, अनेको गरंथों की जिनोंने रचना किये हो, अनेक भासाओं का जिनको ज्ञान हो, राममंदर का मुद्दा जिनोंने सुप्रीम कोट में जाकर क इस देश में इससे बड़ा चमतकार और क्या हो आप करें ये है चमतकार, ये भारत के जो लोग हमसे अब तक पूछते थे चमतकार क्या है, उनको हमारे पास आने के पहले हमारे गुरुजी के बारे में समझ लेना चाहिए, पुझ जगद गुरु भगवान तुलसी अगली तस्वीर जो है, देखते हैं कौन सीरिय मुझे भी नहीं पता है, राहूल गांदी जी की, क्या कहना चाहते हैं, नो कमेंट्स, राजनेता और राजनीती पर हमारे कोई कमेंट्स, ये भी काफी आजकल धरम की बारे में बात कर रहे हैं, श्वागत, अगली तस्वीर भी देख लेते हैं किसकी आ रही है, नरेंद मोदी और योगियादितनात, एक देश की प्रधानमंत्री है, ये उत्र प्रदेश की मुख्य मंत्री है, राज पीट की देश की प्रमुक्षत्ता पर जो बैठे हैं, और राष्टहित जो कर रहे हैं, उन सब को बागिस्ष्र इस पर आपकुछ प्रति किया करना चाते हैं योग्य दितनात कुछ काम कर रहे हैं किसी पर क्या के जो कर रहे हैं सब हमारे लिए तो सब सब जो भी कर रहे हैं सब बड़ी है नमस्कार विवस आज मेरे साथ एक बेहद खास मेमान होंगी इनकी उम्र भलई केवल 27 साल है लेकिन इनके बोल पूरे देश में चर्चा और विवाद दोनों का विशे बने हुए हैं ये खुद को कटर सनातनी हिंदू राक्ष्ट का पक् पताते हैं जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए बागेश्वर धाम के प्रमुक दिरेंद्र शास्त्री महराज का अबिनंदर आपका अबिनंदन है पहले तो स्वागत आपका न्यूज 18 के इस मंच में बहुत बहुत धन्यबाद बहुत बहुत सादूबाद और आरपार के इस कारीक्रम को भी बागेश्वर पीट की और से बहुत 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 आभार आपका लेकिन आपकी जबरदस्ट फैन फालोइंग है मैं युवाओं के हिसाब से अगर पूछू तो जबरदस्ट फैन फालोइंग है आपका बड़ा क्रेज है इतना क्रेज तो बॉलिवूड आक्टर्स का भी नहीं होता लेकिन आज मैं आपसे एक सवाल पूछा जाता हूँ कि आपकी इस फैन फालोइंग का बड़ा रास क्या है आप जादुगर हैं चमतकार दिखाने वाले हैं आकिर धेरेंद्र शास्ट्री है कौन फहली बात तो हमारी कोई फैन फालोविंग नहीं है हमारा तु पूरा परिवार है फैन फालोविंग तो उनकी होती है जो सेलेबरिटी होते हैं I am Not Celebrity, I am Not Actor, I am Not Film Actor हम तो केबले एक साधारन मन और सनातन का जणडा लेकर चलने वाले एक साधक हैं हमारी कोई fan following नहीं हमारा परिवार हो में गर्भ है कितना बड़ा परिवार लेकिन अगर आपका मैं परिचे पूछू कि धिरेंद्र शास्त्री कौन है चमतकारी है अफतारी है कौन है धिरेंद्र शास्त्री एक साधारन इंसान है जैसे आप है वैसे हम है बस हनुमान जी की एक साधारन से सेवक है उसका परनाम है ये कि जो धर्म बिरोधी है उनके मूँ पर तमाचा लग रहा है तो आपके पास ऐसा क्या गुण है मैं इस सवाल को ऐसे पूछता हूँ कि आपके पास ऐसा क्या गुण है कि हनुमान जी ने आपको चुना सच्चाई बोलने का गुड़ है और निडर्ता के साथ सच्चाई को दावे के साथ रख करके और सब को सत्थ से जोड़ने का गुड़ है और ये अगर किसी भी इंसान के पास ये गुण आ जाए तो इस शुरी ये दिब्ब कृपा को वो सुताही पा जाता आपका एक दावा है कि आप पर हनुमान जी की कृपा है जिसकी वज़ा से आप लोगों की समस्या का समधान कर देते हैं लेकिन आलोचक भी है आपके और बड़ी संख्या में है वो आलोचक वो कहते हैं कि आप एक माइंड डीडर है इस से ज़्यादा कुछ है पहली बात तो ये दावा हमने कभी नहीं किया कि हम पर ही अर्मान जी की कृपा है सब पर है सो हम पर है और दूसरी बात रही बात माइंड डीडर वाली कांच में वो मडी में बहुत अंतर होता है चमकदार दोनों होते हैं पर जो मनी काम करती है वो काच काम नहीं करता ये देश सेकुलर है लेकिन आप हिंदू राष्ट की जिद पे अड़े हैं और अपनी बात पे निडर होके क्यों खड़े अगर हिंदूस्तान में रहने वाला हिंदू राष्ट की जिद पर नहीं अड़ा तो वो हिंदूस्तानी है ही ने वो लगता है बेश्ट अंडीच का आदमी है अगर हिंदुस्तान में रहकर हिंदुस्तानी व्यक्ति हिंद महासागर के सन्निकट रहने बाला ही हिंदु राष्ट नहीं कहेगा तो क्या पाकिस्तान बाले कहेंगे और रही हमारी बात जिनको जो लगता हो लगने दो हम अपनी बात से न कभी जुकेंगे न कभी मुड़ेंगे न कभी रुकेंगे भारत हिंदू राष्ट था है और फिर घोसत रहोकर रहेगा लेकि लेकिन संविधान में सभी धर्मों को समाना दिकार मिला है सेकूलैर है हमारा देश तो सिरफ हिंदू के अधार पर देश कैसे हो सकता है संविधान में 125 बार παत्रकार महोदय संसोधन लगभग हो चुका है 126 बार हिंदू राष्ट के लिए भी होना चाहे असाउध दिनोवेसी आपको बहुत प्रेम करते है बहुत प्यार करते और वो इतना प्रेम करते है और उन्होंने क्या कहा है मैं सुनाना चाहता हूँ आपको असाउध दिनोवेसी सांसद है AI M.I.M.K. और आपको बहुत प्रेम करते हैं वो क्या कहते है सुनिए जरा कैसे आप कह सकते हैं कि इस देश को ऐसा बना देंगे कैसे बनाएंगे आप तब आप अम बेट करके समीधान कुछ जला देंगे क्या लेकिन जब आप हिंदू राश्ट की बात करते हैं तो इसको मुस्लिम विरुधी करार दे दिया जाता है एक साइक लॉजी है साइक लॉजी है कैसे साइक लॉजी एसे है कि किसी वी सनातनिय व्यक्ति को गिराने का बढ़िया उपाई यही है कि किसी पंथ और मजभब को सामने खड़ा कर दो ताकि वो अपने मिसन में सक्सिस्फुल ना हो पाब है वो भारत में समानता की नीती ना इस्थापित कर पाब है वो राम राज जी की नीती ना इस्थापित करवा पाब है वो इस देश में एकता ना हो पाब है इस देश में धर्म का जो लड़ाई है पंत की जो लड़ाई है वो ना मिट पाब है अगर ये मिट जाएगी तो राजनेतिक रोटिया नहीं सिखेंगी लेकिन आप एक शब्द यूज करते है ठटरी के बहुत प्यारा सब्द है अब बुंदेल खंडी आदमी अब तो लगबख भारत का प्रतेक बागिस्वधाम से जुड़ा हुआ भक्त उस बात को जानता भी ये परिवार के लोग हमारे जानते है ठटरी गरे सब्द का अर्थ है सत्त यथार्थ सास्वत एक दिन ठटरी सबकी बरनी है और उसकी ठटरी भर चुकी जो सनातन के खिलाफ है तो सनातन के खिलाफ आप किसको मानते है ठीक जिन लोगों का आपने नाम लिया आपके एक मित्र है शेक मुबाराख खान अपके मित्र है अच्छा 500-600 मुसलमान परिवार हमारे सिस भी है ये भी हम आपको बता देते हैं हर पंत के लोग हम से जुड़े हुए हैं और उनमें कोई दोस नहीं है और अभी जहां कता करके आए वहां मुसलमान ने तो फूल वर्सा करके हमारा स्वागत भी किया और हिंदू राष्ट का भी कनवर्जन पर हम भरोशा नहीं करते हैं हम तो घर बापसी अब भाई राम जी के सरण में बिभीशन आया तो राम जी भगा देंगे क्या भगाया क्या आये तो राम जी ने गड़ा वो भी तो सत्रू का भाई था बिभीशन उन्होंने भी गले लगाया है हम भी प्यारे यही क पढ़ता है मित्र हैं आपकी पर मित्रता तो महबत तो महबत होती है महबत रंग और धर्म और पंत नहीं देखती महबत तो चांसे भी हो जाती है जो कभी मिलने लायक नहीं होता है आपने बयान दिया तुम अभी भी नहीं जागे तो तुम्हें भागना पड़ेगा इसलिए निवेदन है कि सभी हिंदू एक हो जाओ और पत्तर फैकने वालों के घर बुल्डोजर चलवाओ क्यों अगर कोई पत्तर फैके तो क्या करें स्वागत करें हमने सिर्फ बिनम्रता पूर्वक कहा आत्मरक्षा हमारा यह वयान पूर्टया अहिंसात्मक है बुल्डोजर चलवाना अहिंसात्मक है हमने यह नहीं कहा है कि किसी का घर मिटाओ हमने यह कहा है कि ना तुम पत्थर चलाओ ना हमसे बुल्डोजर चलवाओ आज एक दोर है आप कई लड़कियों की शादी कराते हैं चोंकि बहुत नेक काम है इसकी तारीव भी मैं करना चाता हूँ आप कई बच्चियों की शादी कराते हैं गरीब लड़कियों की शादी कराते हैं लेकिन कभी आपको अपनी बेहन की शादी के लिए दूसरों की मदद मांगनी पड़ी थी तब शेख मुबारक ने आपकी मदद करी थी अक्सर रिक्से से घर जाता है, करोडों अर्मों का बंगला बनाने वाला अक्सर बिना छत के सोता है, दुनिया को हसाने वाला अक्सर अकेले में रोता है। जो चित्र जिस कील पर टंगा रहा, उसका संघर्स किसी ने नहीं देगा। उससे हमारा कोई निजी स्वारत नहीं है, चार साल से निसुलक बंडारा चलवा रहे हैं, इससे हमारा कोई निजी हित नहीं हो रहा है, और हमारा तो आस्रम भी नहीं बन पा रहा है। और आगामी समय में आने वाली कताओं की दक्षना से कैंसर हॉस्पीटल बन वा रहे हैं, वो भी मंत्र चिकित्सा करने वाली एक परमपरा का एक साधक, उससे भी हमारा कोई हित नहीं है, हमारा सिर्प संकल्प मानवता और प्रतेक ब्यक्ति को राम से जोड़ने का। लेकिन आपने बोला, आप तो मुख्यमंत्री आते हैं, पूर मुख्यमंत्री आते हैं, कॉंग्रेस आती है, बीजेपी आती है, तो अब एक इमेज आती है कि अब तो बाबा सर्वे सर्वा हो गए हैं, अब इनके आगे कौन? हम आपको बहुत बिनमरता पूरवक करें, हम परभाव में पढ़ने वालों मैंसे नहीं है, हमारी उपर पहले ही एकका प्रभाव पढ़ चुका है, बाकि हम प्रभाव में बहुत जादा, परभाव के लोगों से बहुत जादा अपेक्शा नहीं रखते हैं, और परभाव क कि आप क्या सोचते हैं जब रात तो समय हो जाता है जब अकेले होते हैं 24 घंटे में हमारे 3 या 4 घंटे हैं निजी चाहे हम सो लें क्योंकि वहाँ हजारों लोग आते हैं हमें लगने लगता कि अगर हम सोते रहेंगे तो विचारे इन पर क्या भीतेगी अप एक शाहें लेकर कि लोग आते हैं तो हमारे अकेले और एकांत में सिर्फ 2-3-4 घंटे जो होते हैं चार घंटे अकेले क्या सोचते हैं बाबा सनातन लोगों का हित कैसे हो जाए अंग्रेस पार्टी के एक बड़े नेता है पूर विदेश मंतरी है सर्मान कुशीत साब वो कहते हैं कि राम राज्य इस इकल टू निजाब मुस्तफा ये दोनों समान है इसमें कोई फरक नहीं है एक अरब अंठानवे करोड चपन लाक अंठावन हजार एक सो दस साल पुराना धर्म है इस प्राचीन इससे भी ज़्यादा प्राचीन है एक हमने लगभग लगभग बताया है अब कोई अपने आप से तौलता है ये उसकी बिचारे की मजबूरी है राम राज्य की अगर वो कल्पना कोई आपने नाम लिया है पवित्रमू से हम बो लेना नहीं चाहेंगे अगर कोई राम राज्य को अपने उससे तौल रहा है वो बिचारे की मजबूरी हो तौलना भी चाहिए बड़ों की सहारे से ही छोटे लोग अपनी इज़ित बचाते वो कहते हैं अब अंध विश्वास को बढ़ावा देते हैं आप लोगों को अपने औरा में उलजा देते हैं और फिर उनका धर्म परिवर्तन करा देते हैं पहली बात तो हम धर्म परिवर्तन नहीं कराते दूसरी बात हम कोई अंध विश्वास नहीं फैलाते हैं इस देश में चादर चड़ाना सृध्धा है इस देश में केंडल जलाना सुर्द्धा है इस देश में हली उल्ला कहके एक व्यक्ति को पकड़कर 25 व्यक्ति में करंट लग जाना सुर्द्धा है लेकिन हनमान 40 का उपाय बताना अंद्विश्वास हो गया है अदबुद देश है यह मूँ लोग लाते कहां से है पास सब कुछ लेकिन इतना कहते हैं कि अगर आप कहते हो कि कुछ होता नहीं है तो गीला करके भेजेंगे अगर कोई कहता कि भगवान नहीं होते ही इस दिब्ब सक्तियां नहीं होती है हमने अनभाव कि आये चले आये कभी बागे सो धाम बैलकम टू यू आरो फिर लगता जी को मानते हैं विल्कुल मानते हैं क्या आप सनातनी है विल्कुल क्या आप दीपक जलाते हैं विल्कुल जलाते हैं यह भी अंद्विश्वास है तो आप करें दीपक जलाना भी अंद्विश्वास है अगर हनमान चालीसा पढ़ना अंद्विश्वास किसी को लग रहा हन अब आपको तो different different type के challenge दिये जा रहे है पहले एक 30 lakh वाला challenge ़ाइज था, एक करोड़ वाला challenge हो रहा है जैसे जैसे आपकी popularity बनरी यह challenge का price भी बढ़ता जा रहा है रही हाती चले बजाए एसी चलता रहता है धिरेन शास्तित के पास ही चलिए सब लोग ठीक उल्टी बातें लोग बोलते हैं अनमान चालीसा में हैं नासे रोग हरे सब अब हमारा इस चौपाई पर भरोसा है और किसी का है और ये चौपाई अगर चमतकार कर देती है इसमें दोसी हम क्यों तुलसिदाज जी के उपर आरुप लगाई हैं हमारे भगवान हनवान जी भी बूटी पर भरोसा करते लाय सजीवल लखन जी आई अगर ओमेसी जी आपके पास आई अरजी लगवाने के लिए तो आना चाहिए उनको आना चाहिए लगाते जीए सद गुद्धी सबको होनी चाहिए हम तो कहते हैं कि आप खबर भेजो जिन जिन को आना वो सबका स्वागात आए किस किस का अपने परचा मतब नेताओं में राहूल गांदी जी का परचा खोला कि यह आदी कभी महरसी बालमीग जी के समय से चल रही परंपरा लोगोंने अब जाना है कभी अगर आज हमारे दादा गुरू जी होते तो लोग साइद ये परशनी भी नहीं कर पाते क्योंकि उस जमान में मीडिया नहीं थी हमारे दादा गुरू तो आप समझाओ हमारे बाप के बाप हैं वो हम जब इतने खतर नाक है तो वो कितने नही लेकर यहां पर कई लोग हैं जो अपने परशे खुलवाना चाहते हैं जो स्टूडियो के उसपार है यानि कैमरा की तुरू अपको देख रहे हैं वो आपने परशे खुलवाना चाहते हैं तो जी जी मेरा एक सवाल है आप अभी अभी कह रहे थे जब आप एकांत में होते हैं तो यह सोचते हैं कि सब का भला कैसा हो आप स्वेम बागेश्वर सरकार हैं धीरेंद्र कृष्ण आप नगारिश्वर सरकार लोग जानते हैं तो कुछ भी कर सकते हैं बिल्कुल नहीं कर सकते ह् है प्राथ्ण सिर्फ हिंदू तो मेरे क्या से हिंदू मुसलिम ये यह था इसाइफ एसे भी बड़ा शभद है उसको हम एक पहली बात तो आपने हमको बहुत कम सुना है आप हमको बहुत सुनियेगा हिंदू का मतलब कोई एक बिसेश संपरदाए नहीं हिंदू का मतलब हिंसा को दमन करने पर जो भरोसा रखता है वो हिंदू है जी चलिए अब एक सवाल जवाब का एक और हिंसा के खिलाब वो हिंदू हिंसा जिसे पसंद ना हो स्वामी जी समाजबादी पार्टी के एक बड़े नेता है जो रामचरित मानस को लेकर भी क्या कुछ कह रहे हैं हमने सुना है और वो आपके बारे में कहते हैं मैं ऐसे ढोंगी पाखंडियों के पास जाना पसंद नहीं करता अभी कुछ धरमाचारियों के ढोंग और पाखंड सामने आए हैं एक-एक एक से एक बड़े हत्यारे बैठे हैं और वो ये भी कहते हैं कि आपको तुरंद गरफतार कर लेना चाहिए अगर हमने इस देश में कानून है इस देश में संबिधान है इस देश में नीती है अगर हमने कोई गुनाह किया है तो गरफतार कर लेना चाहिए देर ना करें लेकिन राजनेताओं की बातों पर हमारा कोई कमेंट्स नहीं रहता है क्योंकि सिर्फ उनके कमेंट्स राजनेतिक रोटियों तक सीमत रहते हैं इसलिए दो कोड़ी की राजनीती में हम करोडों की अध्यात्म को नहीं बाहें अगला सवाल मेरा ये है कि क्योंकि देश में राजनीती की बात होती है और आपने 2024 का जिकर किया था कि अब हम 2024 की तैयारी कर रहे हैं क्या तैयारी कर रहे है 2024 की इंदूराश्ट की पर 2024 में चुनाव भी है चुनाव से हमारा कोई लेना देना नहीं इधर तो नित्चुनाव है अजिक एक बात बताईए बागेश्वर रधाम में आप रहते हैं देशास्त्री आपको डर लगता है किसी के बाप से नहीं तो कभी डर नहीं लगता कि देखिए अब आब आपका डरें किसके बाप से हमने ना तो किसी के बाप के बैल छोड़े हैं ना किसी के मकान पर कबजा किया ना हमने जमीन छोड़ाई ना किसी से दान लिया तो किसके बाप से डरें हम बाटने बैटे हैं तो सिर्फ हनमान जी से डरते हैं पाप से डरते हैं हमारे द्वारा कोई ऐसा कृत न हो जाए जिससे धर्म को नीचे देखना पड़े इससे डर ल रायन बाजी हुई किसी ने उसको नफ़रत वारा ग्रंत कहा जिसने आपको भी जेल भीजने की बात कही Öसneबी उसको नफ़रत वारा मैं सुआमी परसात्रमोरिया की बात कर रहा हूँ और एक भिहार के मंत्रिये उन्हों नहें भी कहा किसी ने इसको महिला विरोधी किसी रहे इसको दलित विरोधी कहा इस या कहते है इस देश में ऐसे लोगों की बात करना ही पाप है राम के देश में राम के विरोधी की बात करना सीधी सी बात है कि उसको बार-बार प्रोडूस करना है और बार-बार उसको आगे अप्रोच करना है ऐसे ब्यक्ति के बारे मे ना तो सोचना चाहिए ना बात करने ही चाहिए हरी हर निंदा सुने जो काना हो ही पाप गवगात समाना माता पिता भगवान सिव भगवान विष्णू की निंदा करने वाले व्यक्ति को सुनना और उसको देखना गोहत्या बराबर पाप आपने दावा किया था कि आपके खिलाफ विदेश से प्लैनिंग हो रही है और आपके विरोधी विरोधीयों की संख्या देश के उस पार बढ़ती जा रही है आप पाकिस्तानियों की भी हिट लिस्ट पे हैं क्या आपको लगता है कि आपकी सुरक्षाब होनी चाहिए साधु संत के तुम रखो वारे असुर निकंदन राम वैसे तो उन्होंने हमें सिकॉर्टी दे रखी है सुरी हनमान जी नहीं लेकिन लॉकिक बिवहार में अगर किसी को गर्राट है तो उसके लिए अगर कोई विवस्ता हो और है कोई दोस नहीं है या कोई बुराई नहीं सब को डर देखो इस देश में कल तक हम कता कर रहे थे दरवार लगा रहे थे कभी बात नहीं उठी है जब से पुर्जोर तरीके से कन्वर्जन को रोका सबसे लोगों को जलन दूए एक लॉबी आपके खिलाफ है पूरी प्लांटिड लोगों का आना प्लांटिड दरवार में चिलना आना भी कुछ दिन पहले एक प्लांटिड व्यक्ती का पोल खोला दरवार में ही वो बीस दरवार में चिलना पड़ा धाम पे भी प्लांटिड लोग आना ये छोटा सा एक छोटा सा विवाद बहुत ब धर्म परिवर्तन कराने में खर्च कर सकते हैं तो वो धीरंद्र कृष्ण के उपर क्यों नहीं कर सकते हैं सचाई यह है क्योंकि उन्हें डर है कि उनके मिसन को फैल हम कर दो मैं एक सवाल पूछता हूँ आप इसाईयों के खिलाफ है बिलकुल भी नहीं तो सारी सबसारी घर बाप्सी तो वहीं से हो रही है फिर वही वाद धर्म परिवर्तन वो कराएं हम तो घर बाप्सी करवा रहे हैं चलिए अगला राउंड और यह आखरी राउंड भी है और इस राउंड में मैं आपको कुछ तस्वीरे दिखाऊंगा और आपकी प्रतिक्रिया उस पे लूँगा इस राउंड की शुरुबात करते हैं और पहरी तो तस्वीर आ रही है आपका वाकई दिल खुश हो पूज गुर्देव भगवान है यह हमारे उनी की कृपा है जय हो गुर्देव भगवाने की जय हो तो क्या कहना चाहते हैं आप गुरु जी के बारे में अपने बस जो पूछते थे आज तक की चमतकार क्या है यह जिनके नेत्र नहीं है अनेकों गरंतों की जिनोंने रचना किये हो अनेक भासाओं का जिनको ग्यान हो राममंदर का मुद्दा जिनोंने सुप्रीम कोट में जाकर के रखा हो और शाक्ष पृष्टत किये हो और शाक्ष पृष्टती करन से जिन महापूरुष ने जज को भ बड़ा चमतकार और क्या हो आप करें ये हैं चमतकार ये भारत के जो लोग हमसे अब तक पूछते थे चमतकार क्या है उनको हमारे पास आने के पहले हमारे गुरुजी के बारे में समझ लेना चाहिए पुझ जगद गुरु भगवान तुलसी पीठ वाले अगली तस्वीर जो है देखते हैं कौन सियर्य मुझे भी नहीं पता है ये राहूल गांदी जी क्या कहना चाहते हैं नो कमेंट्स राजनेता और राजनीती पर हमारा कोई कमेंट्स ये भी काफी आजकल धरम की बारे में बात कर रहे हैं श्वागत अगली तस्वीर देख ले राज़ पीट की देश की प्रमुक्षत्ता पर जो बैठे हैं और राष्ट हित जो कर रहे हैं उन्हों सब को बागिश्व पीट से साध्रुबारे अगली तो कुछ कुछ कहना आप प्धानमंत्री मोधी जैसा काम कर रहे हैं उस पर आप कुछ प्रतिकिया करना चाहते हैं योगिया दितनात कुछ काम कर रहे हैं जो कर रहे हैं सब हमारे लिए तो सब जो भी कर रहे हैं सब बड़ी है नमस्कार विवस आज मेरे साथ एक बेहद खास मेमान होंगी इनकी उम्र भलई केवल 27 साल है लेकिन इनके बोल पूरे देश में चर्चा और विवाद दोनों का विशे बने हुए हैं ये खुद को कटर सनातनी हिंदू राक्ष्ट का पक्षधर और घर वापसी के सबसे बड़े प्रयायुजक बताते हैं जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए बागेश्वर धाम के प्रमुक धिरेंद्र शास्त्री महराज का अभिनंदर आपका अभिनंदन है पहले तो स्वागत आपका न्यूज एटीम केस मंद्र शास्त्री जी आपका अभिनंदन है पहले तो स्वागत आपका न्यूज एटीम केस मंच में बहुत-बहुत धन्नबाद, बहुत-बहुत सादु बाद, और आरपार के इस कारीकरम को भी बागेस और पीट की और से बहुत-बहुत धन्नबाद बहुत बहुत आभार आपका लेकिन आपकी जबरदस्ट फैन फालोइंग है मैं युवाओं के हिसाब से अगर पूछू तो जबरदस्ट फैन फालोइंग है आपका बड़ा क्रेज है इतना क्रेज तो बॉलिवूड आक्टर्स का भी नहीं होता लेकिन आज मैं आपसे एक फैन फालोइंग नहीं है हमारा तू पूरा परिवार है फैन फालोइंग तो उनकी होती है जो सेलेबिटी होते हैं आई एम नौट सेलेबिटी आई एम नौट एक्टर आई एम नौट फिलम एक्टर हम तो केबल एक साधारन मान और सनातन का जंडा लेकर चलने वाले एक सा पत्कारी हैं अफ्तारी हैं कौन है धीरेंद्र शास्त्री एक साधारन इंसान है जैसे आप हैं वैसे हम हैं बस हनुमान जी के एक साधारन से सेवक हैं उसका परनाम है यह कि जो धर्म बिरोधी हैं उनके मूँपर तमाचा लग रहा है तो आपके पास ऐसा क्या गुण है मैं इस सवाल को ऐसे पूछता हूँ कि आपके पास ऐसा क्या गुण है कि हनुमान जी ने आपको चुना सच्चाई बोलने का गुण है और निडरता के साथ सच्चाई को दावे के साथ रख करके और सबको सत्त से जोडने का गुण है और अगर किसी भी इनसान के पास ये गुण आ जाए तो ईश्वरिय दिब करपा को वो सुता ही पा जाता आपका दावा है कि आप पर हनुमान जी की कृपा है जिसकी वज़ा से आप लोगों की समस्या का समधान कर देते हैं लेकिन आलोचक भी है आपके और बड़ी संख्या में है वो आलोचक वो कहते हैं कि आप एक माइंड डीडर है इससे ज़्यादा कुछ है पहली बात तो ये दावा हमने कभी नहीं किया कि हम पर ही अर्मान जी की कृपा है सब पर है सो हम पर है और दूसरी बात रही बात माइंड डीडर वाली कांच में वो मडी में बहुत अंतर होता है चमकदार दोनों होते हैं पर जो मनी काम करती है वो काच काम नहीं करता ये देश सेकुलर है लेकिन आप हिंदू राष्ट की जिद पे अड़े हैं और अपनी बात पे निडर होके क्यों खड़े अगर हिंदूस्तान में रहने वाला हिंदू राष्ट की जिद पर नहीं अड़ा तो वो हिंदूस्तानी है ही ने वो लगता है बेश्ट अंडीच का आदमी है अगर हिंदुस्तान में रहकर हिंदुस्तानी व्यक्ति हिंद महासागर के संदिकट रहने माला ही हिंदु राष्ट नहीं कहेगा तो क्या पाकिस्तान वाले कहेंगे और रही हमारी बात जिनको जो लगता हो लगने दो हम अपनी बात से न कभी जुकेंगे न कभी मुड़ेंगे न कभी रुकेंगे भारत हिंदु राष्ट था है और फिर घोसत रहोकर रहेगा लेकिन संविधान में सबी धर्मों को समाना दिकार मिला है सेकुलेर हमारा देश तो सिर्फ हिंदू के आधार पर देश कैसे हो सकता है संविधान में 125 बार पत्रकार महोदै संसोधन लगभग हो चुका है 126 बार हिंदू राष्ट के लिए भी होना चाहेगा आपको बहुत प्रेम करते हैं, बहुत प्यार करते हैं, वो इतना प्रेम करते हैं, और उन्होंने क्या कहा है, मैं सुनाना चाहता हूँ आपको, आपको बहुत प्रेम करते हैं, वो क्या कहते हैं, सुनिये ज़रा कैसे आप कह सकते हैं किस देश को ऐसा बना देंगे, कैसे बनाएंगे आप तो हम बेट करके सम्मीधान कुछ जला देंगे, क्या लेकिन जब आप हिंदु राष्ट की बात करते हैं तो इसको मुस्विरूधि करार दे दिया जाता है एक साइकलोजी है psychology ऐसे है कि किसी वी सनातनिय व्यक्ति को गिराने का बढ़िया हो पाई यही है कि किसी पंथ और मजभब को सामने खड़ा कर दो ताकि वो अपने मिसन में successful ना हो पाब है वो भारत में समानता की नीती ना इस्थापित कर पाब है वो रामराजी की नीती ना इस्थापित कर पाब है और इस देश में एकता ना हो पाब है इस देश में धर्म का जो लड़ाई है पंत की जो लड़ाई है वो ना मिट पाब है अगर यह मिट जाएगी तो राजनेतिक रोटिया नहीं सिकेंगी राजनेतिक रोटिया नहीं सिखेंगी लेकिन आप एक शब्द यूज़ करते हैं ठटरी के बहुत प्यारा सब्द है अब बुंदेल खंडी आदमी अब तो लगबख भारत का प्रतेक बागिस्वधाम से जुड़ा हुआ भक्त उस बात को जानता भी है परिवार के लोग हमा तो सनातन के खिलाफ आप किसको मानते हैं ठीक जिन लोगों का आपने नाम लिया आपके एक मित्र है शेक मुबारक खान शेक मुबारक खान आपके मित्र है अच्छा 500-600 मुसल्मान परिवार हमारे सिस्स भी है ये भी हम आपको बता देते हैं हर पंत के लोग हमसे जुड़ तो यही तो परिशानिया है आप से कई लोगों को आप क्रिशन को हिंदू बना देते हैं मुसल्मान को हिंदू बना देते हैं हम किसी को भी धर्म बापसी नहीं करवाते हैं हम सिर्फ उनको अपने पूर्वजियात करवाते हैं और हिंदू को हिंदू बताते हैं किसी की धर हम धर्म बापसी पर भरोशा नहीं करते हैं, कनवर्जन पर हम भरोशा नहीं करते हैं, हम तो घर बापसी, अब भाई राम जी के सरण में बिभीशन आया तो राम जी भगा देंगे क्या, भगाया क्या, आये तो राम जी ने गड़ा, वो भी तो सत्रू का भाई था, बिभीश उन्होंने भी गले लगाया और हम भी प्यारे यही करते हैं क्या गुनाय करते हैं शेक मुबारक बॉलिवुड बॉयकॉट के विशे पर बुल्डोजर पर वो इस तरह के विवादित बयानों से वो करते हैं मैं सहमत नहीं हूँ उनके सहमत होने या ना होने से हमें कोई फर्क नहीं फड़ता है मित्र हैं आपकी पर मित्रता तो महबत तो महबत होती है महबत रंग और धर्म और पंथ नहीं देखती है महबत तो चांसे भी हो जाती है जो कभी मिलने लायक नहीं होता है आपने बयान दिया तुम अभी भी नहीं जागे तो तुमें भागना पड़ेगा इसलिए निवेदन है कि सभी हिंदू एक हो जाओ और पत्थर फैकने वालों के घर बुर्डोजर चलवाओ हम ने सिर्फ बिनमड ता पूरुवग कहा आत्मरक्षा हमारा यह वयान पूर्ताया अहिंसात्मक है इसमें हिंसा को किंचत मात्रुवी जगय नहीं है हमने ये नहीं कहा है कि किसी का घर मिटाओ हमने ये कहा है कि ना तुम पत्थर चलाओ ना हमसे बुल्डोजर चलवाओ आज एक दौर है आप कई लड़कियों की शादी कराते हैं चोकि बहुत नेक काम है इसकी तारीव भी मैं करना चाहता हूँ आप कई बच्चियों की शादी कराते हैं गरीब लड़कियों की शादी कराते हैं लेकिन कभी आपको अपनी बहन की शादी के लिए दूसरों की मदद मागनी पड़ी थी तब शेख मुबारक ने आपकी मदद करी थी हाँ उन्होंने की बहुत लोगों ने उस बक्त हमारी मदद की उसमें से एक मुबारक एक ने बहुत अच्छी भूमका निवाई देखो मैं आप सब को बताएं यहां जो बैठे हैं जो टीवी पर आरपार पर देखेंगे हमने अपनी जीवन काल में बहुत जंजड़ देखो आपकी महेंगी गाड़ी चलाने वाला अक्सर रिक्से से घर जाता है करोडों अर्मों का बंगला बनाने वाला अक्सर बिना छत के सोता है दुनिया को हसाने वाला अक्सर अकेले में रोता है यह एक बिवस्था है इस प्रक्ती की हमने अपने जीवन में बहुत अभाव देखे बहुत आसू बहा है बहुत संघर्ष आज भी संघर्ष लोगों को लगता है लोग तारीफ करते रहे जिंदिगी बर उस दीबाल पर टंगी चित्र की लेकिन जो चित्र जिस कील पर टंगा रहा उसका संघर्ष किसी ने नहीं देखा आज लोगों को चुब रहे होंगे हम आज लोगों को लग रहा होगा कि ये बंठन करके टीवी पर आकर प्रबचन ठोक रहा है लेकिन उसके पीछे हमने कितने संघर्ष जेले और कितने जेल नहीं रहे सनातन हमारे बाप की बापोती हो हम सनातन अपने लिए नहीं कर रहे है सनातन से हमारा कोई निजी हित नहीं है कन्या बिभाए 125-50 करवाने के लिए करजा उठा उठा करके हम बेटियों का बिभाए कर रहे है उससे हमारा कोई निजी स्वारत नहीं चार साल से निसुलक बंडारा चलवा रहे हैं इससे हमारा कोई निजी हित नहीं हो रहा है ना आस्रम का हित हो रहा है और हमारा तो आस्रम भी नहीं बन पा रहा है और आगामी समय में आने वाली कताओं की दक्षना से कैंसर हॉस्पीटल बन वा रहे हैं वो भी मंत्र चिकित्सा करने वाली एक परमपरा का एक साधक उससे भी हमारा कोई हित नहीं है हमारा सिर्फ संकल्प मानवता और प्रतेक ब्यक्ति को राम से जोडने का लेकिन आपने बोला आप तो मुख्यमंत्री आते हैं पूर मुख्यमंत्री आते हैं कॉंग्रेस आती है बीजेपी आती है तो अब एक इमेज आती है कि अब तो बाबा सर्वे सर्वा हो गए है अब इनके आगे कौन देयालू हम आपको बहुत बिनमरता पुरवक कहें हम प्रभाव में पढ़ने वालों मैंसे नहीं है हमारी उपर पहले ही एक का प्रभाव पढ़ चुका है वो बजरंग वली का है बाकी हम प्रभाव में बहुत जादा प्रभाव के लोगों से बहुत ज़्यादा अपेक्षा नहीं रखते हैं और प्रभाव के लोगों से बहुत ज़्यादा मतलब भी नहीं रखते हैं कोई आए तो स्वागत है, सब आते हैं आपने एक बात बोली कि अक्सर लोगों को हसाने वाला अकेला बैटके रोता है। मैं आप से जाना चाहता हूँ कि अकेले बैटके आप क्या सोचते हैं। जब रात को समय हो जाता है, जब आप अकेले होते हैं। 24 घंटे में हमारे तीन या चार घंटे हैं निजी। चाहे हम सो लें, चाहे हम जो कर लें क्योंकि वहाँ हजारों लोग आते हैं। हमें लगने लगता कि अगर हम सोते रहेंगे तो विचारे इन पर क्या बीतेगी। आप एक शाय लेकर कि लोग आते हैं। तो हमारे अकेले और एकांत में सिर्फ दो, तीन, चार घंटे जो होती हैं। अकेले क्या सोचते हैं बाबा। सनातन। लोगों का हित कैसे हो जाए। अंग्रेस पार्टी के एक बड़े नेता है, पूर विदेशमंत्री है। सर्मान कुशीत साब वो कहते हैं कि राम राज्य इस इकल टू निजाब मुस्तफा। ये दोनों समान है, इसमें कोई फरक नहीं है। एक अरब अंठानवे करोड चपन लाक अंठाउन हजार एक सो दस साल पुराना धर्म है। इस प्राचीन, इससे भी ज़्यादा प्राचीन हैं, ये तो एक हमने लगभग लगभग बताया है। अब कोई अपने आप से तौलता है, ये उसकी बिचारे की मजबूरी है। राम राज जी की अगर वो कल्पना कोई आपने नाम लिया है, पवित्र मूँ से हम बोलेना नहीं चाहेंगे। अगर कोई राम राज जी को अपने उससे तौल रहा है, वो बिचारे की मजबूरी हो, तौलना भी चाहिए, बड़ों की सहारे से ही छोटे लोग अपनी इज्जिद बचाते हैं। वो कहते हैं, अपन विश्वास को बढ़ावा देते हैं, आप लोगों को अपने ओरा में उलजा देते हैं और फिर उनका धर्म परिवर्तन करा देते हैं। पहली बात थो हम धर्म परिवर्थ नी कराते दूसरी बात हम कोई अंध विस्वास नहीं फैलाते हैं इस देश में चादर चड़ाना स्रिधा है इस देश में केंडल जलाना स्रिधा है इस देश में हली उल्ला कहे के एक ब्यक्ति को पकड़कर 25 ब्यक्ति में करंट लग जाना सुर्द्धा है लेकिन हनमान 40 का उपाय बताना अंदिविश्वास हो गया है अदबुत देश है यह मूँ लोग लाते कहां से है अदबुत विचारधारा है लोगों की हमने कभी यह नहीं कहा कि हम इश्वर हैं हमने कभी यह नहीं कहा कि हम चमतकारी हैं हम आज कहते हैं हमारे पास कुछ भी नहीं हनमान जी के पास सब कुछ लेकिन इतना कहते हैं कि अगर आप कहते हो कि कुछ होता नहीं है तो गीला करके भेजेंगे अगर कोई करता कि भगवान नहीं होते ही शुरक दिबसक्तियां नहीं होती है हमने अनभाव कि आए चले आए कभी बागे सो धाम बैलकम टू यू आरोप फिर लगता है दूसरी तरफ से कि अंध विश्वास को बढ़ावा देना है अंध विश्वास विश्वास में एक बारीक लाएं बता ये समझाईए ज़रा इस बारीक लाएं देखो आप अनमान जी को मानते हैं बिलकुल मानते हैं क्या आप सनातनी हैं बिलकुल क्या आप दीपक जलाते हैं बिलकुल जलाते हैं ये भी अंध विश्वास तो आप करें दिवगंजी भी अंदविस्वासी हैं क्योंकि वो भी अन्मान चालीसा पढ़ते हैं और दीपक जला रहे हैं लेकिन अब आपको तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के चैलेंज दिये जा रहे हैं पहले एक 30,000,000 वाला चैलेंज ताब एक करोड़ वाला चैलेंज हो रहा है जैसे जैसे आपकी पॉपॉलरिटी बल रही है चैलेंज का प्राइस भी बढ़ता जा रहा है यह चलता रहता है हम कोई फरमाईसी प्रोगाम है कि किसी न फरमाईस की यह हम गाना बजा दे आपकी तरफ से ऐसी भावना चली जाती है कि आप बिमारों का इलाज कर देते हैं तो फिर दूसरी तरफ से का जाता है कि अस्पिताल बंद कर देजिए धिरेन शास्तित के पास ही चलिए सब लोग ठीक उल्टी बातें लोग बोलते हैं अनमान चाली सामय है नासे रोग हरे सब अब हमारा इस चौपाई पर भरोसा है और किसी का है और ये चौपाई अगर चमतकार कर देती है इसमें दोसी हम क्यों तुलसिदाज जी की उपर आरुप लगाई है हमारे भगवान हनवान जी भी बूटी पर भरोसा करते लाय सजीवल लखन जी आई अगर ओवेसी जी आपके पास है अर्जी लगवाने के लिए तो आना चाहिए उनको आना चाहिए लगा दे जी सद गुद्धी सबको होनी चाहिए हम तो कहते हैं कि आप खबर भेजो जिन उनकी पेरना से परचा बना है तो ये परचे की कहानी क्या है कुछ भी नहीं ये आदि कभी महरसी बालमीग जी के समय से चल रही परंपरा है लोगों ने अब जाना है कभी अगर आज हमारे दादा गुरू जी होते तो लोग साइड ये परशनी भी नहीं कर पाते क्योंकि झानमे मेडिया नहीं थी हमारे दादा गुरू तो उप समझव हमारे बाप के बाफ हैं वह माम जब इतने खतरना के दो वह कितने नहीं ये यहां पर ऐना है जो आफने परचे खुलवाना चाहते हैं बिलकुल आफ यही कहना चाहिs तो एक बहानाOL असलियतमे सबको हनुमा सवाल सवाल को पूछना चाता है तो पूछे जी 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 में फारीदाबाद सब रोहितास तायर मेरे एक सवाल है आप अभी अभी कह रहे थे जब आप एकांत में होते हैं तो यह सोचते हैं कि सब का भला कैसा हो आप स्वेम बागेश्वर सरकार हैं धीरेंद्र कर आप I am not बा बात ना कर सकते हैं कि आपने जो बात रखी धर्म निपेक्ष के बारे में गवी सिरफ हिंदू तो धर्म तो जो है मेरे क्यार से हिंदू मुसलिम शीख इसाई उससे भी बड़ा शबद है उसको हम एक मजहर नहीं बात सकते हैं पहली बात तो आपने हमारे हमको बहुत कम आप हमको बहुत सुनियेंगा हिंदू का मतलब कोई एक बिसेश संपरदाय नहीं हिंदू का मतलब हिंसा को दमन करने पर जो भरोसा रखता है वो हिंदू है जी चलिए अब एक सवाल जवाब का एक और है जो हिंसा के खिलाब वो हिंदू हिंसा जिसे पसंद ना हो वो गर हमने इस देस में कानून है, इस देस में संबिधान है, इस देस में नीती है, अगर हमने कोई गुनाह किया है तो गरबतार कर लेना चाहिए देर ना करें लेकिन राजनेताओं की बातों पर हमारा कोई कमेंट्स नहीं रहता है क्योंकि सिर्फ उनके कमेंट्स राजनेतिक रोटियों तक सीमत रहते हैं इसलिए दो कोड़ी की राजनीती में हम करोडों की अध्यात में को नहीं बहाएं अगला सवाल मेरा ये है कि क्योंकि देश में राजनीती की बात होती है और आपने 2024 का जिकर किया था कि अब हम 2024 की तैयारी कर रहे हैं क्या तैयारी कर रहे है 2024 हिंदू राष्ट की पर 2024 में चुनाव भी है चुनाव से हमारा कोई लेना देना नहीं इधर तो नित्य चुनाव है अच्छक एक बार बताईए बागेश्वर रधाम में आप रहते हैं धिरेशास्त्री आपको डर लगता है किसी के बाप से नहीं तो कभी डर नहीं लगता कि देखिए अब आब आपका डरें किसके बाप से हमने ना तो किसी के बाप के बैल छोड़े हैं ना किसी के मकान पर कबजा किया ना हमने जमीन छोड़ाई ना किसी से दान लिया तो किसके बाप से डरें हम बाटने बैटे हैं तो सिर्फ अनमान जी से डरते हैं पाप से डरते हैं हमारे द्वारा कोई ऐसा कृत न हो जाए जिससे धर्म को नीचे देखना पड़े इससे डर लगता है लेकिन एक विशे है जो कि बहुत महत्पूर्ण है और ये विशे मेरे दिल के भी बड़ा करीब है और मैं इस पर सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ रामचरित मानस को लेकर बहुत सारी बयान बाजी हुई किसी ने उसको नफरत वाला गरंद कहा जिसने आपको भी जेल भेजने की बात कही उसने भी उसको नफरत वाला गरंद कहा मैं सुआभी पर साथ मौरिया की बात कर रहा हूँ और एक बिहार के मंत्रिये उन्होंने भी कहा किसी ने इसको महिला विरोधी किसी ने इसको दलित विरोधी कहा इस या कहते हैं इस देश में ऐसे लोगों की बात करना ही पाप है राम के देश में राम के बरोधी की बात करना सीधी सी बात है कि उसको बार-बार प्रोडूस करना है और बार-बार उसको आगे अप्रोच करना है ऐसे ब्यक्ति के बारे में ना तो सोचना चाहिए ना बात करनी चाहिए हरी हर निंदा सुने जो काना हो ही पाप गव घात समाना माता पिता भगवान सिव भगवान विश्नु की निंदा करने वाले ब्यक्ति को सुनना और उसको देखना गोहत्या बराबर पाप आपने दावा किया था कि आपके खिलाफ विदेश से प्लैनिंग हो रही है और आपके विरोधी विरोधीयों की संख्या देश के उस पार बढ़ती जा रही है आप पाकिस्तानियों की भी हिट लिस्ट पे हैं क्या आपको लगता है कि आपकी सुरक्षा अब होनी चाहिए कि बिवहार में अगर किसी को गर्राट है तो उसके लिए अगर कोई विवस्ता हो और है कोई दोस नहीं है या कोई बुराई नहीं सबको डर देखो इस देश में कल तक हम कथा कर रहे थे दरबार लगा रहे थे कभी बात नहीं उठी जब से पुर्जोर तरीके से जलन को रोका सबसे लोगों को जलन को सबसे नए नए प्लाइट लोबी आपके खिलाफ है पूरी प्लाइटिड लोगों का आना प्लाइटिड दरबार में चिला आना भी कुछ दिन पहले एक प्लाइटिड व्यक्ती का पोल खोला दरबार में ही वो बीस दरबार में चिला पड़ा धाम पे भी प्लाइंटेट लोग आना ये चोटा सा एक चोटा सा विवाद बहुत बड़ा बना देना इस सिर्फ और सिर्फ बागेश्वर धाम की जो सेवक हैं जी उनको गिराने का एक बहुत बड़ा सडेयंत्र चल रहा क्योंकि जो करोणों रोपए धर्म परिवर डर है कि उनके मिसन को फैल हम करते हैं मैं एक सवाल पूछता हूँ आप इसाईयों के खिलाफ हैं बिलकुल भी नहीं मुसल्मानों के खिलाफ हैं बिलकुल भी नहीं तो सारे सारी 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 घर बापची तो वहीं से हो रही है फिर वही वाद धर्म परिवरतन बो कर आए हम आपका वाकई दिल खुश हो जाएगा और अपनी गदी से भी खड़े हो जाएंगी जो तस्वीर में दिखाने जा रहा हूँ वाकई में करो कोई बात है तो हम खड़े भी हो जाएंगे यह तस्वीर आप देख सकते हैं स्क्रीन के पीछे जगत गुरू राम भद्राचारे जी उनी की कृपा है जेखो गुरुदे भगवानी की जेखो तो क्या कहना चाहते हैं आप गुरू जी के बारे में अपने बस जो पूछते थे आज तक की चमतकार क्या है ये जिनके नेत्र नहीं है, अनेकों गरंथों की जिनोंने रचना किये हो, अनेक भासाओं का जिनको ग्यान हो, राममंदर का मुद्दा जिनोंने सुप्रीम कोट में जाकर के रखा हो, और शाक्ष पृस्तुत किये हो, और शाक्ष पृस्तुती करन से जिन महापूरुष ने जज इसमें इससे बड़ा चमतकार और क्या हो आप करें यह है चमतकार यह भारत के जो लोग हम से अब तक पूछते थे चमतकार क्या है उनको हमारे पास आने के पहले हमारे गुरुजी के बारे में समझ लेना चाहिए पुझ जगद गुरु भगवान तुलसी पीठ वाले अगली तस्वीर जो है देखते हैं कौन सी आ यह मुझे भी नहीं पता है राहूल गांधी जी किया क्या कहना चाहते हैं नो कमेंस यह भी काफी आज कल धर्म की बारे में बात कर रहे है श्वागत अगली तस्वीर देख लेते हैं किस की आ रही है नरेंद मोधी और योगिया दित्यनाथि एक देश की परधान मंत्री हैं एक उत्रपड़ेश की मुख्य मंत्री हैं राज-पीट की देश की प्रमुक्षात्ता पर जो बैठे। और राष्ट हित जो कर रहे हैं उन शब को बागिश पीट से साध्रूवान। अगली तो कुछ कुछ कहना आप प्रधानमंत्री मोधी जैसा काम कर रहे हैं उस पर आप कुछ प्रतिकिया करना चाते हैं योगिया दितनात कुछ काम कर रहे हैं किसी पर क्या कहें जो कर रहे हैं सब हमारे लिए तो सब जो भी कर रहे हैं सब बड़ी है नमस्कार विवस आज मेरे साथ एक बेहद खास मेमान होंगी इनकी उम्र भलई केवल 27 साल है लेकिन इनके बोल पूरे देश में चर्चा और विवाद दोनों का विशे बने हुए हैं ये खुद को कटर सनातनी हिंदू राक्ष्ट का पक्षधर और घर वापसी के सबसे बड़े प्रयायुजक बताते हैं जोरदार तालियों के साथ स्वादत कीजिए बागेश्वर धाम के प्रमुक धिरेंद्र शास्त्री महराज का अभिनंदर आपका अभिनंदर आपका शास्त्री जी आपका अभिनंदर पहले तो स्वागत आपका न्यूज 18 के इस मंच में बहुत बहुत धन्यवाद बहुत साधूबाद और आर पार की तारीक्रम को भी बागेश्वर पीट की और से बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभार आपका लेकिन आपकी जबरदस्ट फैन फॉलोइंग है मैं युगाओं के हिसाब से अगर पूछू तो जबरदस्ट फैन फॉलोइंग है आपका बड़ा क्रेज है इतना क्रेज तो बॉलीवूड आक्टर्स का भी नहीं होता लेकिन आज मैं आपसे एक सवाल पूछा जाता हूँ कि आपकी इस फैन फॉलोइंग का बड़ा राज क्या है आप जादुगर हैं चमतकार दिखाने वाले हैं आकिर धेरेंद्र शास्ट्री है कौन पहली बात तो हमारी कोई फैन फालोईंग नहीं है हमारा तुपूरा परिवार है यह फैन फैनको नोगो Cameron तो उनकी होती है जो सेलेबिटी होते हैं I am not celebrity I am not actor I am not filmmaker हम तो केबल मान औस सनातना जं। का जंडा लेकर चलने वाले एक साधख हैं कोई fayan following नहीं हमारा परिवार हो में गर्ब है कितना बड़ा परिवार लेकिन अगर आपका मैं परिचे पूछू कि धिरेंद्र शास्त्री कौन है चमतकारी है अफ्तारी है कौन है धीरेंद्र शास्त्री एक साधारन इंसान है जैसे आप हैं वैसे हम हैं बस हनुमान जी के एक साधारन से सेवक हैं उसका परनाम है ये कि जो धर्म बिरोधी हैं उनके मुँपर तमाचा लग रहा है तो आपके पास ऐसा क्या गुण है मैं इस सवाल को ऐसे पूछता हूँ कि आपके पास ऐसा क्या गुण है कि हनुमान जी ने आपको चुना सच्चाई बोलने का गुण है और निडरता के साथ सच्चाई को दावे के साथ रख करके और सब को सत्च से जोडने का गुण है और यह अगर किसी भी इंसान के पास यह गुण आ जाए तो इस शुरी यह दिब्ब करपा को वो सुता ही पा जाता आपका एक दावा है कि आप पर हनुमान जी की करपा है जिसकी वज़ा से आप लोगों की समस्चा का समधान कर देते हैं लेकिन आलोचक भी है आपके और बड़ी संख्या में है वो आलोचक वो कहते हैं कि आप एक माइंड डीडर है इस से ज़्यादा कुछ पहली बात तो यह दावा हमने कभी नहीं किया कि हम पर ही हर्मान जी की करपा है सब पर है सो हम पर है और दूसरी बात रही बात माइंड रीडर वाली कांच में वो मडी में बहुत अंतर होता है चमकदार दोनों होते हैं पर जो मडी काम करती है वो कांच काम नहीं करता है यह देश सेकुलर है लेकिन आप हिंदू राष्ट की जिद पे अड़े हैं और अपनी बात पे निडर होके क्यों खड़े हैं अगर हिंदुस्तान में रहने वाला हिंदू राष्ट की जिद पर नहीं अड़ा तो वो हिंदुस्तानी है ही ने वो लगता है बेश्ट अंडीच का आदमी है अगर हिंदुस्तान में रहकर हिंदुस्तानी व्यक्ती हिंद महासागर के सन्निकट रहने बाला ही हिंदू राष्ट नहीं कहेगा तो क्या पाकिस्तान वाले कहेंगे और रही हमारी बात जिनको जो लगता हो लगने दो हम अपनी बात से ना कभी जुकेंगे ना कभी मुड़ेंगे ना कभी रुकेंगे भारत हिंदू राष्ट था है और फिर घोसत रहोकर रहेगा लेकिन सविधान में सभी धर्मों को समानधिकार मिला है सेकुलेर है हमारा देश तो सिर्फ हिंदुं के अधारपर देश कैसे हो सकता है पंत निरपेक्ष राष्ट है संविधान में 125 बार पत्रकार महोद संसोधनलगभग हो चुका है 126 बार हिंदु राष्ट के लिए भी होना चाहिए असाउध दिनोवेसी आपको बहुत प्रेम करते हैं बहुत प्यार करते हैं वो इतना प्रेम करते हैं और उन्होंने क्या कहा है मैं सुनाना चाहता हूँ आपको असाउध दिनोवेसी सांसद हैं M.I.M.K. और आपको बहुत प्रेम करते हैं वो क्या कहते हैं सुनिए जरा कैसे आप कह सकते हैं किस देश को ऐसा बना देंगे कैसे बनाएंगे आप तो आप अमबेट करके समभीधान को जला देंगे क्या उन्होंने कहा कैसे आप कह सकते हैं वैसे इनके लोग गजवाई हिंद कह सकते वैसे हम भगवाई हिंद कह सकते लेकिन जब आप हिंदू राष्ट की बात करते हैं तो इसको मुस्लिम विरूधी करार दे दिया जाता है एक साइकलोजी है साइकलोजी है कैसे साइकलोजी ऐसे है कि किसी विशनातनी व्यक्ती को गिराने का बढ़िया उपाई यही है कि किसी पंथ और मजब को सामने खड़ा कर दो ताकि वो अपने मिसन में सक्सस्फिल ना हो पावे वो भारत में समानता की नीती नास्थापित कर पावे रामराजी की नीति न इस्थापित करवा पाव है वो इस देश में एकता नहो पाव है इस देश में धर्म का जो लड़ाई है पंत की जो लड़ाई है वो ना मिट पाव है अगर ये मिट जाएगी तो राजने तिक रोटियां नहीं सिकेंगी लेकिन आप एक शब्ड यूज क प्रिवरे सब्द का अर्थ है सत्य यथार्थ सास्वत एक दिन ठट्री सब की बरनी है और उसकी ठट्री बर चुकी जो सनातन के खिलाफ है तो सनातन के खिलाफ अब किसको मानते हैं ठीक जिन लोगों का आपने नाम लिया आपके एक मित्र है शेक मुबारक खान शेक मुबारक खान आपके मित्र है अच्छा पांसो छेसो मुसलमान परिवार हमारे से सभी यह भी हम आपको बता देते हैं हर पंत के लोग हमसे जुड़े हुए हैं और उनमें कोई दोस नहीं है और अभी जहाम कथा करके आए वहां फूल वर्षा करके हमारा स्वागत भी किया और हिंदू राष्ट का भी स्वागत किया यही तो परिशानिया है आप से कई लोगों को आप क्रिश्यन को हिंदू बना देते हैं मुसलमान को हिंदू बना देते हैं हम किसी को भी धर्म बापसी नहीं करवाते हैं हम सिर्फ उन में बिभीशन आया तो राम जी भगा देंगे क्या भगाया क्या आये तो राम जी ने गड़ा वो भी तो सत्रू का भाई था बिभीशन और उन्होंने भी गले लगाया हम भी प्यारे यही करते हैं क्या गुनाय करते हैं शेक मुबारक बॉलिवुड बॉयकॉट की विशे पर बुल्डोजर पर वो इस तरह के विवादित बयानों से वो कहते हैं मैं सहमत नहीं हूँ उनके सहमत होने या ना होने से हमें कोई फरक नहीं परता है मित्र हैं आपकी पर मित्रता तो महबत तो महबत होती है महबत रंग और धर्म और पंत नहीं देखती महबत तो चांसे भी हो जाती है जो कभी मिलने लायक नहीं होता है आपने बयान दिया तुम अभी भी नहीं जागे तो तुमें भागना पड़ेगा इसलिए निवेदन है कि सभी हिंदू एक हो जाओ और पत्थर फैंकने वालों के घर बुल्डोजर चलवाओ क्यों अगर कोई पत्थर फैंके तो क्या करें स्वागत करें हमने सिर्फ बिनम्रता पुर्वक कहा आत्मरक्षा हमारा यह वियान पूर्टया अहिंसात्मक है इसमें हिंसा को किंचत मात्रुवी जगए नहीं है हमने यह नहीं कहा है कि किसी का घर मिटाओ हमने यह कहा है कि ना तुम पत्थर चलाओ ना हमसे बुल्डोजर चलवाओ आज एक दौर है आप कई लड़कियों की शादी कराते हैं जोकि बहुत नेक काम है इसकी तारीव भी मैं करना चाहता हूँ आप कई बच्चियों की शादी कराते हैं गरीब लड़कियों की शादी कराते हैं लेकिन कभी आपको अपनी बेहन की शादी के लिए आरपार पर देखेंगे, हमने अपने जीवन काल में बहुत जंजड़ देखो, आपकी महेंगी गाड़ी चलाने वाला अक्सर रिक्से से घर जाता है, करोडों अर्मों का बंगला बनाने वाला अक्सर बिना छट के सोता है, दुनिया को हसाने वाला अक्सर अकेले में रोता है यह एक विवस्था है इस प्रक्ति की हमने अपने जीवन में बहुत अभाव देखे बहुत आसू बहा है बहुत संघर्ष आज भी संघर्ष लोगों को लगता है लोग तारीफ करते रहे जिंदगी बर उस दीबाल पर टंगी चित्र की लेकिन उस जो चित्र जिस कील पर रहा उसका संघर्ष किसी ने नहीं देगा आज लोगों को चुब रहे होंगे हम आज लोगों को लग रहा होगा कि यह बंठन करके टीवी पर आकर प्रवचन ठोक रहा है लिकां उसके पीछे हमने कितने संघर्ष जेले और कितने जेल नहीं रहे सनातन हमारे बाप की बाप स्वार्थ नहीं चार साल से निसुलक बंडारा चलवा रहे हैं इससे हमारा कोई निजी हित नहीं हो रहा है ना आस्रम का हित हो रहा है और हमारा तो आस्रम भी नहीं बन पा रहा है और आगामी समय में आने वाली कताओं की दक्षना से कैंसर हॉस्पीटल बन वा रहे हैं वो अब तो मुख्यमंतरी आते हैं पूर मुख्यमंतरी आते हैं कॉंग्रेस आती है बीजेपी आती है तो अब एक इमेज आती है कि अब तो बाबा सरवे सरवा हो गए हैं अब इनके आगे कौन देयालू हम आपको बहुत बिनमृता पूरवक कहें हम प्रभाव में पढ़ने वा रखते हैं और प्रभाव की लोगों से बहुत ज़्यादा मतलब भी नहीं रखते हैं कोई आए तो स्वागत है सब आते हैं आपने एक बात बोली कि अक्सर लोगों को हसाने वाला अकेला बैटके रोता है मैं आप से जाना चाहता हूं कि अकेले बैटके आप क्या सोचते है जब रात को समय हो जाता है जब अकेले होते हैं 24 घंटे में हमारे 3 या 4 घंटे हैं निजी चाहे हम सो लें चाहे हम जो कर लें क्योंकि वहाँ हजारों लोग आते हैं हमें लगने लगता कि अगर हम सोते रहेंगे तो विचारे इन पर क्या बीतेगी अप एक शाय लेकर के लोग आते हैं तो हमारे अकेले और एकांत में सिर्फ दो तीन चार घंटे जो होते हैं चार अकेले क्या सोचते हैं बाबा सनातन लोगों का हित कैसे हो जाए अंग्रेस पार्टी के एक बड़े नेता है पूर विदेश मंत्री है सर्मान कुशीत साब वो कहते हैं कि राम राज्ये इस इकल टू निजाब मुस्तफा ये दोनों समान है इसमें कोई फरक नहीं है एक अरब अन्ठानवे करोड चपन लाक अन्ठावन हजार एक सो दस साल पुराना धर में इस प्राचीन इससे भी ज़्यादा प्राचीन है ये तो एक हमने लगभग लगभग बताया है अब कोई अपने आप से तौलता है ये उसकी बिचारे की मजबूरी है राम राज जी की अगर वो कलपना कोई आपने नाम लिया है पवित्र मूँ से हम बोलेना नहीं चाहेंगे अगर कोई राम राज्ज को अपने उससे तौल रहा है वो बिचारे की मजबूरी हो तौलना भी चाहिए बड़ों की सहारे से ही छोटे लोग अपनी इज़िद बचाते हैं ऑप लोगों को अपने ओरा में उलजा देते हैं और फिर उनका धरम परिवर्तन करा देते हैं पहली बात तो हम धरम परिवर्तन नहीं कराते दूसरी बात हम कोई अंद विश्वास नहीं फैलाते हैं इस देश में चादर चडाना स्रुधा है इस देश में केंडल जलाना सुर्द्धा है इस देश में हली उल्ला कहे के एक व्यक्ति को पकड़कर 25 व्यक्ति में करंट लग जाना सुर्द्धा है लेकिन हनमान 40 का उपाय बताना अंद विश्वास हो गया है अदबुद देश है यह मुँ लोग लाते कहां से है के पास सब कुछ लेकिन इतना कहते हैं कि अगर आप कहते हो कि कुछ होता नहीं है तो गीला करके भेजेंगे अगर कोई कहता कि भगवान नहीं होते ही शुर्द दिब्ब सक्तियां नहीं होती है हमने अनभाव कि आये चले आये कभी बागर सो धाम बैलकम टू यू आरो फि इस आप अनमान जी को मानते हैं क्या आप ज Cristo को रदना एंधविश्वास कि अगर हैंभाष पढ़ना अनभीस्वास किसी को लग रहा हनमान जी की ऑश्ट सिद्ध्यों का परचार करना अगर अनभिस्वास किसी को लग रहा तो उसमें अमीस दिवगंजी भी अंदिविस्वासी हैं क्योंकि वो भी अनमान 40 साब पढ़ते हैं और दीपक चला रहा है लेकिन अब आपको तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के चैलेंज दिये बरेक सकते हें पहले तीसलाग वाला चैलींजरत तब एक करोड़ वाला चैलेंज वहि‍ज जैसे जैसे अपकी पपेश्रवर यह चैलेंज मिश्च बढ़ता जा washed का है विछ रेधा है हमशलता रहता है धिरेन शास्तित के पास ही चलिए सब लोग ठीक उल्टी बातें लोग बोलते हैं अनमान चालीसा में है नासे रोग हरे सब अब हमारा इस चौपाई पर भरोसा है और किसी का है और ये चौपाई अगर चमतकार कर देती है इसमें दोसी हम क्यों तुलसिदाज जी की उपर आर अगर ओमेसी जी आपके पास है अरजी लगवाने के लिए तो आना चाहिए उनको आना चाहिए अना चाहिए सद गुद्धी सबको होनी चाहिए हम तो कहते हैं कि आप खबर भेजो जिन-जिन को आना ओ सबका स्वागत आपने परचा मतलब नेताओं में राहूल गांदी ज परचा जो आता है उसकी अरजी हमारी कोई निजी आस्था से परचा नहीं बनता है उनकी पेरना से परचा यह परचे की कहानी क्या है कुछ भी नहीं यह आदी कभी महरसी बालमीग जी के समय से चल रही परंपरा लोगों ने अब जाना है कभी अगर आज हमारे दादा गु कितने नहीं होंगे यहां पर कई लोग हैं जो अपने परचे खुलवाना चाहते हैं बिलकुल आना चाहिए जो स्टूडियो के उस पार है यानी कैमरा के तुर आपको देख रहे वो अपने परचा खुलवाना चाहते हैं बिलकुल खुलवाना चाहते हैं यही कहना सवाल सवाल को पूछना चाता है तो पूछे जी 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 मैं फारीदाबाद सब रोहितास तायर मेरे एक सवाल है आप अभी अभी कह रहे थे जब आप एकांत में होते हैं तो यह सोचते हैं कि सब का भला कैसा हो आप स्वेम बागेश्वर सरकार हैं धीरंद्र कर आप I am not ना कर सकते हैं कि आपने जो बात रखी धर्म निपेक्ष के बारे में अगरी सिरफ हिंदू तो धर्म तो जो है मेरे क्यार से हिंदू मुसलिम शिक इसाई उससे भी बड़ा शबद है उसको हम एक मजहर नहीं बात सकते हैं पहली बात तो आपने हमारे हमको बहुत कम सुना ह हैं आप हमको बहुत सुनियेंगा हिंदू का मतलब कोई एक बिसेस संपरदाय नहीं हिंदू का मतलब हिंसा को दमन करने पर जो भरोसा रखता है वो हिंदू है जी चलिए अब एक सवाल जवाब का एक और उसा के खिलाब वो हिंदू हिंसा जिसे पसंद ना हो स्वामी जी समाजबादी पार्टी के एक बड़े नेता हैं जो रामचरित मानस को लेकर भी क्या कुछ कह रहे हैं हमने सुना है और वो आपके बारे में कहते हैं वो कहते हैं मैं ऐसे ढोंगी पाखंडियों के पास जाना पसंद नहीं करता अभी कुछ धरमाचारियों के ढोंग और पाखंड सामने आए हैं एक-एक एक से एक बड़े हत्यारे बैठे हैं और वो ये भी कहते हैं कि आपको तुरंद गरफतार कर लेना चाहिए अगर हमने इस देश में कानून है इस देश में संबिधान है इस देश में नीती है अगर हमने कोई गुनाह किया है तो गरफतार कर लेना चाहिए देर ना करे लेकिन राजनेताओं की बातों पर हमारा कोई कमेंट्स नहीं रहता है क्योंकि सिर्प उनके कमेंट्स राजनेत एक रोटियों तक सीमत रहते हैं, इसके लिए दो कोडी की राजनीती में हम करोडों की अध्यात में को नहीं बहाएं। अगला सवाल मेरा ये है कि क्योंकि देश में राजनीती की बात होती है और आपने 2024 का जिकर किया था कि अब हम 2024 की तैयारी कर रहे हैं, क्या तैयारी कर रहे हैं 2024 की इंदू राष्ट की पर 2024 में चुनाव भी है चुनाव से हमारा कोई लेना देना नहीं, इधर तो नित्य चुनाव है अज़िक एक बार बताईए, बागेश्वर रधाम में आप रहते हैं, धिरेशास्त्री आपको डर लगता है? किसी के बाप से नहीं तो कभी डर नहीं लगता कि देखिए अब आब आपका डरें किसके बाप से हमने ना तो किसी के बाप के बैल छोड़े हैं ना किसी के मकान पर कबजा किया, ना हमने जमीन छोड़ाई, ना किसी से दान लिया तो किसके बाप से डरें हम बाटने बैटे हैं तो सिर्फ अनमान जी से डरते हैं पाप से डरते हैं हमारे द्वारा कोई ऐसा कृत न हो जाए जिससे धर्म को नीचे देखना पड़े इससे डर लगता है लेकिन एक विशे है जो कि बहुत महत्पूर्ण है और ये विशे मेरे दिल के भी बड़ा करीब है और मैं इस पर सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ राम चरित मानस को लेकर बहुत सारी बयान बाजी हुई किसी ने उसको नफरत वाला गरंट कहा जिसने आपको भी जेल भेजने की बात कही उसने भी उसको नफरत वाला गरंट कहा मैं सुआभी पर साथ मौरिया की बात कर रहा हूँ और एक बिहार के मंत्रिये उन्होंने भी कहा किसी ने इसको महिला विरोधी किसी ने इसको दलित विरोधी कहा इस या कहते हैं इस देश में ऐसे लोगों की बात करना ही पाप है राम के देश में राम के बरोधी की बात करना सीधी सी बात है कि उसको बार-बार प्रोडूस करना है और बार-बार उसको आगे अप्रोच करना है ऐसे ब्यक्ति के बारे में ना तो सोचना चाहिए ना बात करनी चाहिए हरी हर निंदा सुने जो काना हो ही पाप गव घात समाना माता पिता भगवान सिव भगवान विश्नु की निंदा करने वाले ब्यक्ति को सुनना और उसको देखना गोहत्या बराबर पाप आपने दावा किया था कि आपके खिलाफ विदेश से प्लैनिंग हो रही है और आपके विरोधी विरोधीयों की संख्या देश के उस पार बढ़ती जा रही है आप पाकिस्तानियों की भी हिट लिस्ट पे हैं क्या आपको लगता है कि आपकी सुरक्षा अब होनी चाहिए लॉकिक बिवहार में अगर किसी को गर्राट है तो उसके लिए अगर कोई विवस्ता हो और है कोई दोस नहीं है या कोई बुराई नहीं सब को डर देखो इस देश में कल तक हम कथा कर रहे थे दर्वार लगा रहे थे कभी बात नहीं उठी है जब से पुर्जोर तरीके से कनवरजन को रोका सबसे लोगों को जलन दूशा जब से नए नए प्लाटिट लोबी आपके खिलाफ है पूरी प्लाटिट लोगों का आना प्लाटिट दरवार में चिलाना अभी कुछ दिन पहले एक प्लाटिट व्यक्ती का पोल खोला दरव और सिर्फ बागेश्वर धाम के जो सेवक हैं जी उनको गिराने का एक बहुत बड़ा सडेयंत्र चल रहा क्योंकि जो करोड़ों रोपए धर्म परिवर्तन कराने में खर्च कर सकते हैं तो वो धीरेंद्र कृष्ण के उपर क्यों नहीं कर सकते हैं क्योंकि उन्हें डर है कि उनके मिसन को फैल हम करें तो वहीं से हो रही है धर्म परिवर्तन वो कराने हम तो घर बाप्सी करवा रहे हैं चलिए अगला राउंड और यह आखरी राउंड भी है और इस राउंड में मैं आपको कुछ तस्वीरे दिखाऊंगा और आपकी प्रतिक्रिया उस पे लूँगा इस राउंड की शुरुबात करते हैं और पहली तो तस्वीर आ रही है आपका वाकई दिल खुश हो जाएगा पूज गुर्दयो भगवान है हमारे उनी की कृपा है जय हो गुर्दयो भगवान की जय हो तो क्या कहना चाहते हैं आप गुरु जी के बारे में अपने हैं बस जो पूछते थे आज तक की चमतकार क्या है ये जिनके नेत्र नहीं है अनेकों गरंतों की जिनोंने रचना किये हो अनेक भासाओं का जिनको ग्यान हो राममंदर का मुद्दा जिनोंने सुप्रीम कोट में जाकर के रखा हो और शाक्ष प्रस्तुत किये हो और शाक्ष प्रस्तुती करण से जिन महापूरुष ने जज को भी चौका दिया हो इस देश में इससे बड़ा चमतकार और क्या हो आप करें ये है चमतकार ये भारत के जो लोग हम से अब तक पूछते थे चमतकार क्या है उनको हमारे पास आने के पहले हमारे गुरुजी के बारे में समझ लेना चाहिए पुझ जगत गुरु भगवान जगत अग्ली तस्वीर देख लेते किसकी आ रही है नरेंद मोधी और योगी अधितनाथ एक देश की परधान मंत्री हैं एक उत्तेपरदेश की मुक्य मंत्री है राज पीट के देश की परमुक्षत्ता पर जो बैठे है और राष्ट हित जो कर रहे हैं उन्हें सब को बा जहानमंत्री मोधी जैसा काम कर रहें उस पर आप कुछ प्रतिकराये करना चाते हैं योगी अधितिनात्त कुछ काम कर रहे हैं किसी पर क्या करें जो कर रहे हैं सब हमारे लिए तो सब जो भी कर रहे हैं सब बड़ी है नमस्कार विवस आज मेरे साथ एक बेहद खास मेमान होंगी इनकी उम्र भलई केवल 27 साल है लेकिन इनके बोल पूरे देश में चर्चा और विवाद दोनों का विशे बने हुए हैं ये खुद को कटर सनातनी हिंदू राक्ष्ट का पक्षधर और घर वापसी के सबसे बड़े प्रयायुजक बताते हैं जोरदार तालियों के साथ स्वाधत कीजिए बागेश्वर धाम के प्रमुक धिरेंद्र शास्त्री महराज का अभिनंदर आपका अभिनंदर है अभिनंदर है अभिनंदर है पहले तो स्वागत आपका News 18 के इस मंच में बहुत बहुत धन्यवाद बहुत सादुबाद और आरपार की कारीक्रम को भी बागेश और पीट की और से बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभार आपका लेकिन आपकी जबरदस फैन फालोइंग है मैं युगाओं के हिसाब से अगर पूछू तो जबरदस फैन फालोइंग है आपका बड़ा क्रेज है इतना क्रेज तो बॉलिवूड आक्टर्स का भी नहीं होता लेकिन आज मैं आपसे एक सवाल तुँ पूरा परिवार है फैन फॉलिवू तो उनकी होती है जो सेलेबिटी होते हैं आई एम नॉट सेलेबिटी आइम नोट एकटर आई एम नोट फिलम एक्टर हम तो केबल साधारन माना और सनातन का जंडा लेकर चलने वाले एक साध़क है हमारी कोई फैन लेकिन अगर आपका मैं परिचे पूछू कि धिरेंद्र शास्त्री कौन है चमतकारी है अफतारी है कौन है धिरेंद्र शास्त्री एक साधारन इंसान है जैसे आप है वैसे हम है बस हनुमान जी के एक साधारन से सेवक है उसका परनाम है ये कि जो धर में बिरोधी हैं उनके मुँपर तमाचा लग रहा है तो आपके पास ऐसा क्या गुण है? मैं इस सवाल को ऐसे पूछता हूँ कि आपके पास ऐसा क्या गुण है कि हनुमान जी ने आपको चुना सचाई बोलने का गुण है और निडरता के साथ सचाई को दावे के साथ रख करके और सब को सत्त से जोडने का गुण है और ये अगर किसी भी इनसान के पास ये गुण आ जाए तो इस शुरी ये दिब क्रपा को वो सुता ही पा जाता आपका एक दावा है कि आप पर हनुमान जी की क्रपा है जिसकी वज़ा से आप लोगों की समस्या का समधान कर देते हैं लेकिन आलोचक भी है आपके और बड़ी संख्या में है वो आलोचक वो कहते हैं कि आप एक माइंड डीडर है इस से जादा कुछ है पहली बात तो ये दावा हमने कभी नहीं किया कि हम पर ही अर्मान जी की क्रपा है सब पर है सो हम पर है और दूसरी बात रही बात माइंड रीडर वाली कांच में वो मडी में बहुत अंतर होता है चमकदार दोनों होते हैं पर जो मडी काम करती है वो कांच काम नहीं करता यह देश शेकुलर है लेकिन आप हिंदू राष्ट की जिद पे अड़े हैं और अपनी बात पे निडर होके क्यों खड़े हैं अगर हिंदूस्तान में रहने वाला हिंदू राष्ट की जिद पर नहीं अड़ा तो वो हिंदूस्तानी है ही ने वो लगता है बेश्ट अंडीच का आदमी है अगर हिंदुस्तान में रहकर हिंदुस्तानी व्यक्ति हिंद महासागर के संग्निकट रहने बाला ही हिंदु राष्ट नहीं कहेगा तो क्या पाकिस्तान वाले कहेंगे और रही हमारी बात जिनको जो लगता हो लगने दो हम अपनी बात से न कभी जुकेंगे न कभी मुडेंगे न कभी रुकेंगे भारत हिंदू राष्ट था है और फिर घोसत रहोकर रहेगा लेकिन सविधान में सभी धर्मों को समान अदिकार मिला है सेकुलेर है हमारा देश तो सिरफ हिंदू के आधार पर देश कैसे हो सकता है पंत निरफेक्ष राष्ट है संभीदान में 125 बार पत्रकार महोद है संसोधन लगभग हो चुका है 126 बार हिंदू राष्ट के लिए भी होना चाहिए असाउद दिनोवेसी आपको बहुत प्रेम करते है बहुत प्यार करते है और वो इतना प्रेम करते है और उन्होंने क्या कहा है मैं सुनाना चाहता हूँ आपको असाउद दिनोवेसी सांसद है AI, MIM के और आपको बहुत प्रेम करते है वो क्या कहते है सुनिये ज़रा कैसे आप कह सकते हैं किस देश को ऐसा बना देंगे कैसे बनाएंगे आप तब हम बेट करके समभी धान को जला देंगे क्या उन्होंने का कैसे आप कह सकते जैसे इनके लोग गजवाए हिंद कह सकते वैसे हम भगवाई हिंद कह सकते लेकिन जब आप हिंदू राष्ट की बात करते है तो इसको मुस्लिम विरुधी करार दे दिया जाता है एक साइकलोजी है साइकलोजी है कैसे साइकलोजी ऐसे है कि किसी वी सनातनिय व्यक्ती को गिराने का बढ़िया हो पाई यही है कि किसी पंथ और मजभ को सामने खड़ा कर दो ताकि वो अपने mission में successful ना हो पाब है वो भारत में समानता की नीती ना इस्थापित कर पाब है वो रामराजी की नीती ना इस्थापित करवा पाब है वो इस देश में एकता ना हो पाब है इस देश में धर्म का जो लड़ाई है पंत की जो लड़ाई है वो ना मिट पाब है अगर ये मिट जाएगी तो राजनेतिक रोटिया नहीं सिखेंगी लेकिन आप एक शब्द यूज करते है ठटरी के बहुत प्यारा सब्द है अब बुंदेल खंडी आदमी अब तो लगबख भारत का प्रतेक बागिस्वधाम से जुड़ा हुआ भक्त उस बात को जानता भी ये परिवार के लोग हमारे जानते है ठटरी गरे सब्द का अर्थ है सत्त यथार्थ सास्वत एक दिन ठटरी सब की बरनी है और उसकी ठटरी बर चुकी जो सनातन के खिलाफ है तो सनातन के खिलाफ अब किसको मानते है ठीक जिन लोगों का आपने नाम लिया आपके एक मित्र है शेक मुबारक खान शेक मुबारक खान आपके मित्र है अच्छा 500-600 मुसल्मान परिवार हमारे से सभी है ये भी हम आपको बता देते हैं हर पंत के लोग हमसे जुड़े हुए हैं और उनमें कोई दोस नहीं है और अभी जहां कथा करके आए वहां मुसलमान ने तो फूल वर्षा करके हमारा स्वागत भी किया और हिंदू राष्ट का भी स्वागत किया यही तो परिशानिया है आप से कई लोगों को आप क्रिश्यन को हिंदू बना देते हैं मुसलमान को हिंदू बना देते हैं हम किसी को भी धर्म बापसी नहीं करवाते हैं हम सिर्फ उनको अपने पूर्वजियात करवाते हैं और हिंदू को हिंदू बताते हैं किसी की दर्प हम दर्म बापसी पर भरोशा नहीं करते हैं कनवर्जन पर हम भरोशा नहीं करते हैं हम तो घर बापसी अब भाई राम जी के सरण में बिभीशन आया तो राम जी भगा देंगे क्या भगाया क्या आये तो राम जी ने गड़ा वो भी तो सत्रू का भाई था बि उनके सहमत होने या ना होने से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है मित्र हैं आपकी पर मित्रता तो महबत तो महबत होती है महबत रंग और धर्म और पंत नहीं देखती है महबत तो चांसे भी हो जाती है जो कभी मिलने लायक नहीं होता है आपने बयान दिया तुम अभी भी नहीं जागे तो तुमें भागना पड़ेगा इसलिए निवेदन है कि सभी हिंदू एक हो जाओ और पत्तर फैकने वालों के घर बुल्डोजर चलवाओ क्योड़ अगर कोई पत्तर फैके तो क्या करें सवागत करें हमने सिर्फ बिनम्रता पूरवक कहा आत्मरख्षा हमारा यह वै мо sedia अहिंसा प्लोजर चलवाना अहिंसात मक है इसमें हिंसा को किंचत मात्र भी जगए नहीं है हमने ये नहीं कहा है कि किसी का घर मिटाओ हमने ये कहा है कि ना तुम पत्थर चलाओ ना हमसे बुल्डोजर चलवाओ आज एक दोर है आप कई लड़कियों की शादी कराते हैं जो कि बहुत नेक काम है इसकी तारीफ भी मैं करना चाहता हूँ आप कई बच्चियों की शादी कराते हैं गरीब लड़कियों की शादी कराते हैं लेकिन कभी आपको अपनी बेहन की शादी के लिए दूसरों की मदद मांगनी पड़ी थी तब शेक मुबारक ने आपकी मदद करी थी हाँ उन्होंने की बहुत लोगों ने उस बक्त हमारी मदद की उसमें से एक मुबारक एक ने बहुत अच्छी भूम का निवाई देखो हम आप सबको बताएं यहाँ जो बैठे हैं जो टीबी पर आरपार पर देखेंगे हमने अपनी जीवन काल में बहुत जंजड़ देखो आपकी महेंगी गाड़ी चलाने वाला अक्सर लिक्से से घर जाता है करोड़ों अर्वों का बंगला बनाने वाला अक्सर बिना छत के सोता है दुनिया को हसाने वाला अक्सर अकेले में रोता है यह एक विवस्था है इस प्रक्ती की हमने अपने जीवन में बहुत अभाव देखे बहुत आसू बहा है बहुत संघर्ष आज भी संघर्ष लोगों को लगता है लोग तारीफ करते रहे जिन्दिगी बर उस दीबाल पर टंगी चित्र की लेकिन उस जो चित्र जिस कील पर टंगा रहा है उसका संघर्ष किसी ने नहीं देगा आज लोगों को चुब रहे होंगे हम आज लोगों को लग रहा होगा कि ये बंठन करके टीवी पर आकर प्रवचन ठोक रहा है लेकिन उसके पीछे हमने कितने संघर्ष जेले और कितने जेल नहीं रहे सनातन हमारे बाप की बापोती हो हम सनातन अपने लिए नहीं कर रहे है सनातन से हमारा कोई निजी हित नहीं है कन्या बिबाए 125-50 करवाने के लिए करजा उठा उठा करके हम बेटियों का बिबाए कर रहे है उससे हमारा कोई निजी स्वार्थ नहीं चार साल से निसुलक बंडारा चलवा रहे हैं इससे हमारा कोई निजी हित नहीं हो रहा है ना आस्रम का हित हो रहा है और हमारा तो आस्रम भी नहीं बन पा रहा है और आगामी समय में आने वाली कताओं की दक्षना से कैंसर हॉस्पीटल बन वा रहे हैं वो भी मंत्र चिकत्स करने वाली परंपरा का एक साधक उससे भी हमारा कोई हित नहीं है लेकिन हमारा सिर्प संकल्प मानवता और प्रतेक ब्यक्ति को राम से जोडने का लेकिन आपने बोला तो आप तो मुख्यमंत्री आते हैं पूर मुख्यमंत्री आते हैं कॉंग्रेस आती है बीजेपी आती है तो अब एक इमेज आती है कि अब तो बाबा सर्वे सर्वा हो गए है अब इनके आगे कौल दैयालू हम आपको बहुत बिनमरता पुरवक कहें हम प्रभाव में पढ़ने वालों मैंसे नहीं है हमारे उपर पहले ही एक का प्रभाव पढ़ चुका है वो बजरंग वली का है बाकि हम प्रभाव में बहुत ज़्यादा प्रभाव के लोगों से बहुत ज़्यादा अपेक्षा नहीं रखते हैं अब प्रभाव के लोगों से बहुत ज़्यादा मतलब भी नहीं रखते हैं कोई आए तो स्वागत है, सब आते हैं आपने एक बात बोली कि अक्सर लोगों को हसाने वोगा अकेला बैटके रोता है मैं आप से जाना चाहतक हूँ की अकेले बैटके आप क्या सोचते हैं जब रात को समय हो जाता है जब आप अकेले होते हैं 24 गंटे में हमारे तीन या चार गंटे हैं निजी चाहे हम सो लें, चाहे हम जो कर लें क्योंकि वहाँ हजारों लोग आते हैं लगने लगता कि अगर हम सोते रहेंगे तो विचारे इन पर क्या भीतेगी आप एक शाये लेकर कि लोग आते हैं तो हमारे अकेले और एकांत में सिर्फ दो तीन चार घंटे जो होते हैं चार घंटे अकेले क्या सोचते हैं बाबा सनातन लोगों का हित कैसे हो जाए अंग्रे लाक अंठाउन हजार एक सो दस साल पुराना धर में इस प्राचीन इससे भी ज्यादा प्राचीन है यह तो एक हमने लगभग लगभग बताया है अब कोई अपने आप से तौलता है यह उसकी बिचारे की मजबूरी है रामराज्य की अगर वो कलपना कोई आपने नाम लिय है पवित्र मूँ से हम बुल लेना नहीं चाहेंगे अगर कोई रामराज्य को अपने उससे तौल रहा है वो बिचारे की मजबूरी हो तौलना भी चाहिए बड़ों की सहारे से ही छोटे लोग अपनी इज़िद बचाते हैं आप लोगों को अपने औरा में उलजा देते है और फिर उनका धर्म परिवर्तन करा देते हैं पहली बात तो हम धर्म परिवर्तन नहीं कराते हैं दूसरी बात हम कोई अंदविश्वास नहीं फैलाते हैं इस देश में चादर चड़ाना सृध्धा है इस देश में केंडल जलाना सृध्धा है इस देश में हली उल्ला कहक एक ब्यक्ति को पकड़कर 25 ब्यक्ति में करंट लग जाना सुर्द्धा है लेकिन हन्मान 40 का उपाय बताना अंदिविश्वास हो गया है अदबुत देश है यह मूँ लोग लाते कहां से है अदबुत विचारधारा है लोगों की हमने कभी यह नहीं कहा कि हम इश्वर हैं हमन हन्मान जी के पास सब कुछ लेकिन इतना कहते हैं कि अगर आप कहते हो कि कुछ होता नहीं है तो गीला करके भेजेंगे अगर कोई कहता कि भगवान नहीं होते ही शुरक दिब्ब सक्तियां नहीं होती है हमने अनभाव कि आए चले आए कभी बागर सो धाम बैलकम टू यू आरोप फिर लगता है दूसरी तरफ से कि अंध विश्वास को बढ़ावा देना है यह अंध विश्वास विश्वास मे अगर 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 विश्वास किसी को लग रहा तो उसमें अमीस दिवगंजी भी अंध विश्वास हैं क्योंकि वो भी अनमान चालीसा पढ़ते हैं और दीपक जला रहे हैं लेकिन अब आपको तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के चैलेंज दिये जा रहे हैं पहले एक तीसलाख वाला चैलेंज था अब एक करोड़ वाला चैलेंज हो रहा है जैसे जैसे आपकी पॉपॉलरीटी बल रही है चैलेंज का प्राइस भी उसी तरफ से का जाता है कि अस्पिताल बंद कर देजिए धिरेंट शास्तित के पास ही चलिए सब लोग ठीक उल्टी बातें लोग बोलते हैं अनमान चालीसा में हैं नासे रोग हरे सब अब हमारा इस चौपाई पर भरोसा है और किसी का है और ये चौपाई अगर चमतकार कर देती है इसमें दोसी हम क्यों तुलसिदाज जी के उपर आरूप लगाई है हमारे भगवान हनवान जी भी बूटी पर भरोसा करते लाय सजीवल लखन जी आई अगर ओवेसी जी आपके पास आई अरजी लगवाने के लिए तो आना चाहिए उनको आना चाहिए लगा देजिए सद गुद्धी सबको होनी चाहिए हम तो कहते हैं कि आप खबर भेजो जिन जिन को आना आओ सबका स्वागा आदे किस का अपने परचा मतलब नेताओ में राहूल गांधी जी का परचा खोला क्या जो आता है उसकी अरजी हमारी और कोई निजी आस्था से परचा नहीं बनता है उनकी पेरणा से परचा तो यह परचे की कहानी क्या है कुछ भी नहीं यह आद ही कभी महरसी बालमीग जी के समय से चल रही परंपरा लोगों ने अब जाना है कभी अगर आज हमारे दादा गुरू जी होते तो लोग साइड ये परशनी भी नहीं कर पाते क्योंकि उस जमान में मीडिया नहीं थी हमारे दादा गुरू तो अप समझाओ हमारे बाप के बाप हैं वो हम जब इतने खतर ना के दो वो कितने नहीं लेकर यहां पर कई लोग हैं जो अपने परशे खुलवाना चाहते हैं बिलकुल आना चाहिए जो स्टूडियो के उस पार है यानि कैमरा के तुरू आपको देख रहे वो अपने परशा कुलवाना चाहते है तो पूछे जी जी पावाजी में फ़रीदाबाद से रोहितास तायर मेरा एक सवाल है आप अभी-अभी कह रहे थे जब आप एकांत में होते हैं तो यह सोचते हैं कि सबका भला कैसा हो आप स्वेम बागेशवर सरकार हैं धीरेंद्र कुछ आप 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 बागेशवर सरकार लोग जानते हैं त तो धर्म तो जो है मेरे क्यार से हिंदू, मुसलिम, शिक, इसाई उससे भी बड़ा शबद है उसको हम एक मजहब में नहीं बात सकते हैं पहली बात तो आपने हमारे हमको बहुत कम सुना है आप हमको बहुत सुनियेंगा हिंदू का मतलब कोई एक विसेश संपरदाय नहीं हिंदू का मतलब हिंसा को दमन करने पर जो भरोसा रखता है वो हिंदू है जी चलिए अब एक सवाल जवाब का एक और जो हिंसा के खिलाब वो हिंदू, हिंसा जिसे पसंद नहीं हो, वो हिंदू स्वामी जी समाजबादी पार्टी के एक बड़े नेता हैं जो रामचरित मानस को लेकर भी क्या कुछ कह रहे हैं हमने सुना है और वो आपके बारे में कहते हैं, वो कहते हैं मैं ऐसे ढोंगी पाखंडियों के पास जाना पसंद नहीं करता, अभी कुछ धरमाचारियों के धोंग और पाखंड सामने आए हैं, एक-एक एक से एक बड़े हत्यारे बैठे हैं और वो ये भी कहते हैं कि आपको तुरंद गरफतार कर लेना चाहिए। राजने तेक रोटियों तक सीमत रहते हैं, इसलिए दो कोडी की राजनीती में हम करोडों की अध्यात में को नहीं बहाएं। बागेश्वर रधाम में आप रहते हैं, देरे शास्त्री आपको डर लगता है? किसी के बाप से नहीं। तो कभी डर नहीं लगता कि देखिए अब आब आपका डरें किसके बाप से हमने ना तो किसी के बाप के बैल छोड़े हैं, ना किसी के मकान पर कबजा किया, ना हमने जमीने छोड़ाई, ना किसी से दान लिया तो किसके बाप से डरें? हम बाटने बैटे हैं तो सिर्फ अनमान जी से डरते हैं पाप से डरते हैं हमारे द्वारा कोई ऐसा कृत न हो जाए जिससे धर्म को नीचे देखना पड़े इससे डर लगता है लेकिन एक विशे है जो कि बहुत महत्पूर्ण है और ये विशे मेरे दिल के भी बड़ा करीब है और मैं इस पर सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ रामचरित मानस को लेकर बहुत सारी बयान बाजी हुई किसी ने उसको नफरत वारा गरंद कहा जिसने आपको भी जेल भेजने की बात कही उसके भी उसको नफरत वाला गरंद कहा मैं सुआभी पर साथ मौरिया की बात कर रहा हूँ और एक बिहार के मंत्रिये उन्होंने भी कहा किसी ने इसको महिला विरोधी किसी ने इसको दलित विरोधी कहा इस या कहते हैं इस देश में ऐसे लोगों की बात करना ही पाप है राम के देश में राम के बरोधी की बात करना सीधी सी बात है कि उसको बार-बार प्रोडूस करना है और बार-बार उसको आगे अप्रोच करना है ऐसे ब्यक्ति के बारे में न तो सूचना चाहिए ना बात करनी चाहिए हरी-हर निंदा सुने जो काना हो ही पाप गउघात समाना माता पिता भगवान सीव भगवान विश्णु की निनदा करने वाले ब्यक्ति को सुनना और उसको देखना देखना गोहत्या बराबर पाप। कि आपके खिलाफ विदेश चे प्लैनिंग हो रही है और आपके खिलाफ देश के उस पार बढती जा रही है आप पाकिस्तानियों की इस फिरठ वी्यष्ट पर हैं। कि क्या आपको लगता है कि आपकी सुरक्ष अब होनी चाहिए। मैंजीन है लेकिन लॉकिक बिवहार में अगर किसी को गर्राठ है तो उसके लिए अगर कोई विवस्था हो और है कोई दोस नहीं है या कोई बुराई नहीं सबको डर देखो इस देश में कल तक हम कथा कर रहे थे दरबार लगा रहे थे कभी बात नहीं उठी है जब से पुर प्लांटिड लोगों का आना प्लांटिड दरबार में चिल आना भी कुछ दिन पहले एक प्लांटिड व्यक्ती का पोल खोला दरबार में ही उङो को 20 दरबार में चिला पड़ा धाम प्लांटिड लोग आना पह एक Miram Phranu बढ़ा बना देना इसीरु करव सिर्फ दर दिय कि जो सेवक हैं जी उनको गिराने का एक बहुत बड़ा सडेयंत्र चल रहा क्योंकि जो करोड़ों रोपए धर्म परिवर्तन कराने में खर्च कर सकते हैं तो वो धीरंद्र कृष्ण के उपर क्यों नहीं कर सकते हैं क्योंकि उन्हें डर है कि उनके मिसंट को फैल हम कर रहा हैं बिलकुल भी नहीं मुसल्मालों के खिलाफ है बिलकुल भी नहीं तो सारी घर बापची तो वही जो रही है किर वही वाद धर्म परिवर्तन वो कर आएं हम तो घर बापची करवा रहे हैं चलिए अगला राउंड और यह आखरी राउंड भी है और इस राउंड में मैं आपको कुछ तस्वीरे दिखाऊंगा और आपकी प्रतिक्रिया उस पे लूँगा इस राउंड की शुरुबात करते हैं और पहरी तो तस्वीर आ रही है आपका वाकई दिल खुश हो जाएगा जय हो गुर्दयो भगवाने की जय हो तो क्या कहना चाहते हैं आप गुरु जी के बारे में अपने बस जो पूछते थे आज तक की चमतकार क्या है यह है जिनके नेत्र नहीं है अनेकों गरंथों की जिनोंने रचना किये हो अनेक भासाओं का जिनको ज्ञान हो राम मंदिर का मुद्दा जिनोंने सुप्रीम कोट में जाकर के रखा हो और शाक्षे पृस्तुत किये हो और साक्षे पृस्तुती करन से जिन महापूरुष ने जज को भी चौका दिया हो इस देश में इससे बड़ा चमतकार और क्या हो आप करें यह है चमतकार यह भारत के जो लोग ह तुम से अब तक पूछते थे कि चमतकार क्या है उनको हमारे पास आने के पहले हमारे गुरुजी के बारे में समझ लेना चाहिए पुझ जगद गुरु भगवान तुलसी पीठ वाले अगली तस्वीर जो है देखते हैं कौन सी है यह मुझे भी नहीं पता है राहूल गांदी जी किया कहना चाहते है नो कमेंस राजनेटा और राजनीती पर हमारे पुर यह भी काफी आज कल धरम की बारे में बात कर रहे हैं श्वागत अगली तस्वीर देख लेते किसकी आ यह कि अरेंद्थ मोदी और योगिया दित्यनाथ एक देश की प्रधान मंत्री एक उत्रप्रदेश की मुख्य मंत्री है राज-पीट की देश की प्रमुक्षत्ता पर जो बैठे है और राष्ट हित जो कर रहे हैं उन्हें सब को बागिश और पीट से साध्यू आखिब कुछ कुछ कहना आप प्रधान मंत्री मोदी जैसा काम कर रहे हैं उस पर आप कुछ प्रतिकिया करना चाते हैं। योग्या दृत्तनाथ कुछ कर रहे हैं। सब हमारे लिए तो सब जो भी कर रहे हैं, सब बड़ी है। नमस्कार विव आज मेरे साथ एक बेहद खास मेमान होंगी इनकी उम्र भलई केवल 27 साल है लेकिन इनके बोल पूरे देश में चर्चा और विवाद दोनों का विशे बने हुए हैं ये खुद को कटर सनातनी हिंदू राक्ष्ट का पक्षधर और घर वापसी के सबसे बड़े प्रयायुजक बताते हैं जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए बागेश्वर धाम के प्रमुक धिरेंद्र शास्त्री महराज का अभिनंदर आपका अभिनंदर आपका शास्त्री आपका अभिनंदर है पहले स्वागत है आपका न्यूज 18 के इस मंच में बहुत बहुत धन्यबाद बहुत सादू बाद और आर पार की आरिक्रम को भी बागेश और पीठ कीयों और से बहुत बहुत आभार आपका लेकिन आपकी जबरदस फैन फालोइंग है मैं युगाओं के हिसाब से अगर पूछू तो जबरदस फैन फालोइंग है आपका बड़ा क्रेज है इतना क्रेज तो बॉलिवूड आक्टर्स का भी नहीं होता लेकिन आज मैं आपसे एक सवाल आपको पूरा परीवार है एंग्साथार लेकर चलने वाले हैं हमारी कोई इंग फैन फॉलिवूवंग नहीं हमारा पडिवार हो मैं घर्भ है कितना बड़ा परिवार है लेकिन अगर आपका मैं परिचे पूछू कि धिरेंद्र शास्त्री कौन है चमतकारी है अफ्तारी है कौन है धिरेंद्र शास्त्री एक साधारन इंसान है जैसे आप है वैसे हम है बस हनुमान जी के एक साधारन से सेवक है उसका परनाम है ये कि जो धर्म बिरोधी है उनके क्या गुण है मैं इस सवाल को ऐसे पूछता हूँ कि आपकी पास ऐसा क्या गुण है कि हनुमान जी ने आपको चुना सचाई बोलने का गुण है और निडरता के साथ सचाई को दावे के साथ रख करके और सबको सत्व से जोडने का गुण है और यह अगर किसी भी इंसान के पास यह गुण आ जाए तो इस वर यह दिब्ब करपा को वो सता ही पा जाता है आपका दावा है कि आप पर हनुमान जी की करपा है जिसकी वज़ा से आप लोगों की समस्या का समधान कर देते हैं लेकिन आलोचक भी है आपके और बड़ी संख्या में है वो आलोचक वो कहत असरी बात रही बात माइंड रीडर वाली कांच में मड़ी में बहुत अंतर होता है चमकदार दोनों होते हैं पर जो मणी काम करती वो कांच काम नहीं करता यह देश सेकुलर है लेकिन आप हिंदू राष्ट की जिद पे अड़े हैं और अपनी बात पे निड़र होके क्यो खड़े हैं अगर हिंदूस्तान में रहने वाला हिंदू राष्ट की जिद पर नहीं अड़ा तो वो हिंदूस्तानी है ही ने वो लगता है बेश्टन डीच का आदमी है अगर हिंदूस्तान में रहकर हिंदूस्तानी व्यक्ती हिंद महासागर के संनिकट रहने बाला ही हिं ना कभी रुकेंगे भारत हिंदू राष्ट था है और फिर घोसत रहोकर रहेगा लेकिन सविधान में सभी धर्मों को समान अदिकार मिला है सेकुलर है हमारा देश तो सिरफ हिंदू के अधार पर देश कैसे हो सकता है पंत निरपेक्ष राष्ट है संविधान में 125 बार पत् प्रेम करते हैं उन्होंने क्या कहा है मैं सुनाना चाहता हूं आपको असाउथ दिनोवेसी सांसद हैं एाई में के और आपको बहुत प्रेम करते हैं वो क्या कहते हैं सुनिए जड़ा लेकिन जब आप हिंदू राष्ट की बात करते हैं तो इसको मुस्लिम विरुदी करार दे दिया जाता है एक psychology है psychology है कैसे psychology है कि किसी वी सनातनिय व्यक्ती को गिराने का बढ़िया हो पाई यही है कि किसी पंथ और मजब को सामने खड़ा कर दो ताकि वो अपने मिसन में successful ना हो पाब है वो भारत में समानता की नीती ना इस्थापित कर पाब है वो रामराजी की नीती ना स्थापित करवा पाब है और इस देश में एकता ना हो पाब है इस देश में धर्म का जो लड़ाई है पंत की जो लड़ाई है वो ना मिट पाब है अगर ये मिट जाएगी तो राजनेतिक रोटिया नहीं सिकेंगी लेकिन आप एक शब्द यूज करते है ठटरी के बहुत प्यारा सब्द है अब बुंदेल खंडी आदमी अब तो लगबख भारत का प्रतेक बागिस्वधाम से जुड़ा हुआ भक्त उस बात को जानता भी है परिवार के लोग हमारे जानते है ठटरी बरे सब्द का अर्थ है सत्त यथार्थ सास्वत एक ठीक जिन लोगों का आपने नाम लिया आपके एक मित्र है शेक मुबारक खान शेक मुबारक खान आपके मित्र है अच्छा 500-600 मुसल्मान परिवार हमारे से सभी है ये भी हम आपको बता देते हैं हर पंत के लोग हमसे जुड़े हुए हैं और उनमें कोई दोस नहीं है और क्रिश्यन को हिंदू बना देते हैं मुसल्मान को हिंदू बना देते हैं हम किसी को भी धर्म बापसी नहीं करवाते हैं हम सिर्फ उनको अपने पूर्वजियात करवाते हैं और हिंदू को हिंदू बताते हैं किसी की धर्म बापसी पर भरोशा नहीं करते हैं कनवर्जन पर वह भरोशा नहीं करते हैं, हम तो घर बापसी, अब भाई राम जी के सरण में बिभीशन आया तो राम जी भगा देंगे क्या, भगाया क्या, आये तो राम जी ने गड़ा, वो भी तो सत्रु का भाई था, बिभीशन, और उन्होंने भी गले लगाया, हम भी प्यारे यही करत मित्र हैं आपकी पर मित्र ता तो महबत तो महबत होती है महबत रंग और धर्म और पंथ नहीं देखती महबत तो चांसे भी हो जाती है जो कभी मिलने लायक नहीं होता है आपने बयान दिया तुम अभी भी नहीं जागे तो तुम्हे भागना पड़ेगा इसलिए निवेदन है कि सभी हिंदू एक हो जाओ और पत्तर फैकने वालों के घर बुल्डोजर चलवाओ क्यों अगर कोई पत्तर फैके तो क्या करें स्वागत करें हमने सिर्फ बिनमरता पूरवक कहा आत्मरक्षा हमारा यह वयान पूर्टया अहिंसात्मक है इसमें हिंसा को किंचत मात्रवी जगए नहीं है हमने यह नहीं कहा है कि किसी का घर मिटाओ हमने ये कहा है कि ना तुम पत्थर चलाओ ना हमसे बुल्डोजर चलवाओ आज एक दोर है आप कई लड़कियों की शादी कराते हैं चोंकि बहुत नेक काम है इसकी तारीव वी में करना चाहता हूँ आप कई बच्चियों की शादी कराते हैं लेकिन कभी आपको अपनी बेहन की शादी के लिए दूसरों की मदद मांगनी पड़ी थी तब शेक मुबारक ने आपकी मदद करी थी उन्होंने की बहुत लोगों ने उस बक्त हमारी मदद की उसमें शेक मुबारक एक ने बहुत अच्छी भूमका निवाई देखो हम आप सबको बताएं यहां जो बैठे हैं जो टीबी पर आरपार पर देखेंगे हमने अपनी जीवन काल में बहुत जंजड़ देखो आपकी महेंगी गाड़ी चलाने वाला अकसर लिक्से से घर जाता है करोड़ों अर्वों का बंगला बनाने वाला अकसर बिना छत के सोता है दुनिया को हसाने वाला अकसर अकेले में रोता है ये एक विवस्था है इस प्रक्ती की हमने अपने जीवन में बहुत अभाव देखें बहुत आसू बहा है बहुत संघर्ष आज भी संघर्ष लोगों को लगता है लोग तारीफ करते रहे जिन्दिगी बर उस दीबाल पर टंगी चित्र की लेकिन उस जो चित्र जिस कील पर टंगा रहा उसका संघर्ष किसी ने नहीं देगा आज लोगों को चुब रहे होंगे हम आज लोगों को लग रहा होगा कि ये बंठन करके टीबी पर आकर प्रवचन ठोक रहा है लेकर उसके पीछे हमने कितने संघर्ष जेले और कितने जेल नहीं रहे सनातन हमारे बाप की बाप होती हो हम सनातन अपने लिए नहीं कर रहे हैं सनातन से हमारा कोई निजी हित नहीं है कन्या विबाय 125-50 करवाने के लिए करजा उठा उठा करके हम बेटियों का विबाय कर रहे हैं उससे हमारा कोई निजी स्वारत नहीं है चार साल से निसुलक बंडारा चलवा रहे हैं इससे हमारा कोई निजी हित नहीं हो रहा है ना आस उससे भी हमारा कोई हित नहीं है, हमारा सिर्फ संकल्प मानवता और प्रत्य ट्यक्त्य को राम से जोड़ने का। लेकिन आपने बोला आप तो मुख्यमंत्री आते हैं, पूर मुख्यमंत्री आते हैं, कॉंग्रेस आती है, बीजेपी आती है, तो अब एक इमेज आती है कि अब तो बाबा सर्वे सर्वा हो गए हैं, अब इनके आगे कौन? दयालू हम आपको बहुत बिनमरता पुरवक कहें, हम प्रभाव में पढ़ने वालों मैंसे नहीं हैं, हमारे उपर पहले ही एक का प्रभाव पढ़ चुका है, वो बजरंग वली का है, बाकि हम प्रभाव में बहुत ज़्यादा प्रभाव के लोगों से बहुत ज़्यादा अ आप क्या सोचते हैं जब रात को समय हो जाता है जब अकेले होते हैं 24 घंटे में हमारे तीन या चार घंटे हैं निजी जी हम सो लें जाए हम जो कर लें क्योंकि वहां हजारों लोग आते हैं लगने लगता कि अगर हम सोते रहेंगे तो विचारे इन पर क्या भीतेगी अप एक शाय लेकर के लोग आते हैं तो हमारे अकेले और एकांत में सिर्फ दो तीन चार घंटे जो होते हैं चार घंटे अकेले क्या सोचते हैं बाबा सनातन लोगों का हित कैसे हो जाए अंगरेस पार्टी के एक बड़े नेता है पूर विदेश मंतरी है सर्मान कुशीत साब वो कहते हैं कि राम राज्ये इस इकल टू निजाब मुस्तफा ये दोनों समान है इसमें कोई फरक नहीं है एक अरब अंठानवे करोड चपन लाक अंठावन हजार एक सो दस साल पुराना धर में इस प्राचीन इससे भी ज़्यादा प्राचीन है ये तो एक हमने लगभग लगभग बताया है अब कोई अपने आप से तौलता है ये उसकी बिचारे की मजबूरी है राम राज जी की अगर वो कलपना कोई आपने नाम लिया है पवित्र मूँ से हम बोल लेना नहीं चाहेंगे अगर कोई राम राज्ज को अपने उससे तौल रहा है वो बिचारे की मजबूरी हो तौलना भी चाहिए बड़ों की सहारे से ही छोटे लोग अपनी इज़िद बचाते हैं पहली बात तो हम धर्म परिवर्तन नहीं कराते दूसरी बात हम कोई अंद विश्वास नहीं फैलाते हैं इस देश में चादर चड़ाना सृध्धा है इस देश में केंडल जलाना सृध्धा है इस देश में हली उल्ला कहे के एक व्यक्ति को पकड़कर 25 व्यक्ति में करंट लग जाना सृध्धा है लेकिन हनमान 40 का उपाय बताना अंद विश्वास हो गया है अद्बुत देश हैं, यह मुँं लोग लाते कहां से हैं, अद्बुत विचारधारा है लोगों की, हमने कभी यह नहीं कहा कि हम इस्ष्षवर हैं, हम आज कहते हैं हमारे पास कुछ भी नहीं, हन्मान जी के के पास सब कुछ हैं लेकिन इतना कहते हैं कि अगर आप कहते हो कि कुछ होता नहीं है तो गीला करके भेजेंगे अगर कोई कहता कि भगवान नहीं होते ही दिबसक्तियां नहीं होती है हमने अनभाव कि आए चले आए कभी बागर सो धाम बैलकम टू यू आरोप फिर लगता है दूसरी तरफ से कि अंध विष्वास को बढ़ावा देना है अंध विष्वास व सिद्धियों का प्रचार करना अगर अंद्विश्वास किसी को लग रहा तो उसमें अमीस दिवगंजी भी अंद्विश्वास हैं क्योंकि वो भी अनमान चालीसा पढ़ते हैं और दीपक चला रहे हैं लेकिन अब आपको तो डिफर्ण डिफर्ण टाइप के चैलेंज दिये जा रहें हैंым कोई फरमाईसी प्रोगाम है कि किसी थे उह हमगाना बजा दे आपकी तरफ से ऐसी भावना चली जाती हैं कि आप बिमारों का इलाज कर देते हैं तो फिर दुस्री तरफ से का जाता है कि अस्पिताल बंद कर देजिए धिरेन शास्तित के पास ही चलिए सब लोग ठीक उल्टी बातें लोग बोलते हैं अनमान चालिसा मैं नासे रोग हरे सब अब हमारा इस चौपाई पर भरोसा है और किसी का है और यह चौपाई अगर चमतकार कर देती है इसमें दोसी हम क्यों तुलसिदाज जी की उपर आरुप लगाई है हमारे भगवान हनवान जी भी बूटी पर भरोसा करते लाय सजीवन लखन जी आई अगर ओमेसी जी आपके पास है अरजी लगवाने के लिए तो आना चाहिए उनको आना चाहिए आना गांदी जी का पर्चा खोला कि रिए का परचा जो आता है उसकी अरजी हमारी कोई निजी आस्था से पर्चा नहीं बनता है उनकी परणास ये परचा ये परचे की कहानी क्या है कुछ भी नहीं यह आद कभी महरसी बालमीग जी के समय से चल रही परंपरा लोगों ने अब जाना है कभी अगर आज हमारे दादा गुरू जी होते तो लोग साइड ये प्रशनी भी नहीं कर पाते क्योंकि उस जमान में मीडिया नहीं थी हमारे दाद आ करना थो वो कितने नहीं होंगे कぶhole यहां पर कई लोग है जो अपने परचे खुलवाना है बिल्कुल दो क्या कहना चाहेंगे बागल शर्धाम प्रेमपुर्वकां परचा तो एक असलियत में सब को हनुमाइन जी का मना है सवाल सवाल को पूछना चाहता है तो पूछे जी जी सब का भला कैसा हो आप स्वेम बागेशवर सरकार है धीरेंदर आप आई आम नौट बागेशवर धाम सरकार लोग जानते हैं तो आप तो कुछ भी कर सकते हैं बिल्कुल नहीं कर सकते हैं प्राथना कर सकते हैं कि आपने जो बात रखी धर्म निपेक्ष के बारे में गवी शिरफ हिंदू तो धर्म तो जो है मेरे क्याद से हिंदू, मुसलिम, शिक, इसाई उससे भी बड़ा शबद है उसको हम एक उसे बात कर सकते पहली बात तो आपने हमारे हमको बहुत कम सुना है आप हमको बहुत सुनियेंगा हिंदू का मतलब कोई एक विसेश संपरदाए नहीं हिंदू का मतलब हिंसा को दमन करने पर जो भरोसा रखता है वो हिंदू है जी चलिए अब एक सवाल जवाब का एक और जो हिंसा के खिलाब वो हिंदू स्वामी जी समाजबादी पार्टी के एक बड़े नेता हैं जो रामचरित मानस को लेकर भी क्या कुछ कह रहे हैं हमने सुना है और वो आपके बारे में कहते हैं तो कहते हैं मैं ऐसे ढोंगी पाखंडियों के पास जाना पसंद नहीं करता अभी कुछ धरमाचारियों के ढोंग और पाखंड सामने आए हैं एक से एक बड़े हत्यारे बैठे हैं और वो ये भी कहते हैं कि आपको तुरंद गरफतार कर लेना चाहिए अगर हमने इस देश में कानून है इस देश में संबिधान है इस देश में नीती है अगर हमने कोई गुनाह किया है तो गरफतार कर लेना चाहिए देर ना करे लेकिन राजनेताओं की बातों पर हमारा कोई कमेंट्स नहीं रहता है क्योंकि सिर्फ उनके कमेंट्स राजनेत एक रोटियों तक सीमत रहते हैं इसलिए दो कोड़ी की राजनीती में हम करोड़ों की अध्यात में को नहीं बाएं अगला सवाल मेरा ये है कि क्योंकि देश में राजनीती की बात होती है और आपने 2024 का जिकर किया था कि अब हम 2024 की तैयारी कर रहे हैं क्या तैयारी कर रहे है 2024 की इंदू राष्ट की पर 2024 में चुनाव भी है चुनाव से हमारा कोई लेना देना नहीं इधर तो नित्य चुनाव है अच्छा एक बाद बताईए बागेश्वर बागेश्वर रधाम में आप रहते हैं आपको डर लगता है किसी के बाप से नहीं तो कभी डर नहीं लगता कि देखिए अब आब आपका डरें किसके बाप से हमने ना तो किसी के बाप के बैल छोड़े हैं ना किसी के मकान पर कबजा किया ना हमने जमीन छोड़ाई ना किसी से दान लिया तो किसके बाप से डरें हम बाटने बैटे हैं तो सिर्फ अन्मान जी से डरते हैं पाप से डरते हैं हमारे द्वारा कोई ऐसा कृत न हो जाए जिससे धर्म को नीचे देखना पड़े इससे डर लगटा है लेकिन एक विशे है जो कि बहुत महतपूर है और ये विशे मेरे दिल के भी बड़ा करीब है और मैं इस पर सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ राम चरित मानस को लेकर बहुत सारी बयान बाजी हुई किसी ने उसको नफरत वाला गरंत कहा जिसने आपको भी जेल भेजने की बात कही उसने भी उसको नफरत वाला गरंत कहा मैं स्वावी परसाथ मौरिया की बात कर रहा हूँ और एक बिहार के मंत्रिये उन्होंने भी कहा किसी ने इसको महिला विरोधी किसी ने इसको दलित विरोधी कहा इस या कहते है इस देश में ऐसे लोगों की बात करना ही पाप है राम के देश में राम के बिरोधी की बात करना सीधी सी बात है कि उसको बार-बार प्रोडूस करना है और बार-बार उसको आगे अप्रोच करना है ऐसे ब्यक्ति के बारे में न तो सोचना चाहिए न बात करनी चाहिए हरी-har निंदा सुनें जो काना हो ही पाप गव घात समाना माता पिता भगबान सियू भगबान विश्नु की निंदा करने वाले ब्यक्ति को सुनना और उसको देखना गोहत्या बराबर पाप आपने दावा किया था कि आपके खिलाफ विदेश से प्लैनिंग हो रही है और आपके विरोधी विरोधीयों की संख्या देश के उस पार बढ़ती जा रही है आप पाकिस्तानियों की भी हिट लिस्ट पे हैं क्या आपको लगता है कि आपकी सुरक्षाब होनी चाहिए साधु संत के तुम रखो वारे असुर निकंदन राम वैसे तो उन्होंने हमें सिकॉर्टी दे रखी है स्रीहनमान जी नहीं लेकिन लॉकिक बिवहार में अगर किसी को गर्राट है तो उसके लिए अगर कोई विवस्ता हो और है कोई दोस नहीं है या कोई बुराई नहीं सब को डर देखो इस देश में कल तक हम कथा कर रहे थे दरबार लगा रहे थे कभी बात नहीं उठी है जब से पुर्जोर तरीके से कन्वर्जन को रोका सबसे लोगों को जलन दूए एक लॉबी आपके खिलाफ है पूरी प्लांटिड लोगों का आना प्लांटिड दरबार में चिलाना भी कुछ दिन पहले एक प्लांटिड व्यक्ती का पोल खोला दरबार में ही वो बीस दरबार में चिला पड़ा धाम पे भी प्लांटिड लोग आना यह चोटा सा एक चोटा सा विवाद बहुत बड़ा बना देना इस सिर्फ और सिर्फ बागेश्वर धाम की जो सेवक हैं जी उनको गिराने का एक बहुत बड़ा सडियंत्र चल रहा क्योंकि जो करोड़ों र है क्योंकि उन्हें डर है कि उनकी मिसन को फैल हम करें मैं एक सवाल पूछता हूँ आप इसाईयों के खिलाफ है बिल्कुल भी नहीं मुसल्मानों के खिलाफ है बिल्कुल भी नहीं तो सारे सारी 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 घर बाप्सी तो वहीं से हो रही है फिर वहीवा धर्म परिवलतन बो कराएं हम तो घर बापसी करवा रहे हैं चलिए अगला राउंड और यह आखरी राउंड भी है और इस राउंड में आपको कुछ तस्वीरे दिखाऊंगा और आपकी प्रतिक्रिया उस पे लूँगा इस राउंड की शुरुबात करते हैं और पहली तो तस्वीर आ रही ह आपका वाकई दिल खुश हो जाएगा और अब अपनी गदी से भी खड़े हो जाएंगी जो तस्वीर में दिखाने जा रहा हूं वाकई मैं करो कोई बात है तो हम खड़े भी हो जाएं यह तस्वीर आप देख सकते हैं स्क्रीन के पीछे जगत गुरू राम भद्राचारे पूज गुर्दयो भगवान है यह हमारे उनी की कृपा है जय हो गुर्दयो भगवान की जय हो तो क्या कहना चाहते हैं आप गुरू जी के बारे में अपने बस जो पूछते थे आज तक की चमतकार क्या है यह जिनके नेत्र नहीं है अनेको गरंतों की जिनोंने रचना किय हो अनेक भासाओं का जिनको ग्यान हो राममंदर का मुद्दा जिन्होंने सुप्रीम कोट में जा करके रखा हो और शाक्ष प्रस्तुत किये हो और साक्ष प्रस्तुती करण से जिन महापूरुष ने जज को भी चौका दिया हो इस देश में इससे बड़ा चमतकार और क्या हो आप करें यह है चमतकार यह भारत के जो लोग हमसे अब पूछते थे कि चमतकार क्या है उनको हमारे पास आने के पहले हमारे गुरुजी के बारे में समझ लेना चाहिए पुझ जगद गुरु भगवान तुलसी पीठ वाले कि अगली तस्वीर जो है देखते हैं कौन सी यह मुझे भी न है रहू गांक जी किया को आजनेता चाहतें कि नो कमेंट रजनेता और राजनिती पर हमारे काफी आचकल धरम की अगली तस्वीर देख लेते ऐ यह किसकी आ रही है नरेंद मोधी और योगिया दित्तिनाथ एक देश की प्रधान मंतरी हैं एक उत्रप्रदेश की मुख्य मंतरी हैं राज पीट की देश की प्रमुक्षत्ता पर जो बैठे हैं और राष्ट हित जो कर रहे हैं उन सब को बागिश्वर पीट से साध्य हुआ के तो कुछ किछ केना अब प्रधान Government मोदी जैसा काम कर रहे हैं उस पर आप कश परतिक करना चाते हैं यूगिया दितनात कुछ काम कर रहे हैं सब हमारे लिए तो सब सब जो भी कर रहे हैं सब बढ़ी है नमस्कार विवस आज मेरे साथ एक बेहद खास मेमान होंगी इनकी उम्र भलई केवल 27 साल है लेकिन इनके बोल पूरे देश में चर्चा और विवाद दोनों का विशे बने हुए हैं ये खुद को कटर सनातनी हिंदू राक्ष्ट का पक्षधर और घर वापसी के सबसे बड़े प्रयायुजक बताते हैं जोरदार तालियों के साथ स्वाधत कीजिए बागेश्वर धाम के प्रमुक धिरेंद्र शास्त्री महराज का अभिनंदर आपका अभिनंदर है अभिनंदर है पहले तो स्वागत आपका न्यूज 18 के इस मंच में बहुत बहुत धन्यवाद बहुत सादूबाद और आर पार के इस कारीक्रम को भी बागेश और पीट की और से बहुत बहुत धन्यवाद आपका लेकिन आपकी जबरदस्ट फैन फालोइंग है मैं युवाओं के हिसाब से अगर पूछू तो जबरदस्ट फैन फालोइंग है आपका बड़ा क्रेज है इतना क्रेज तो बॉलिवूड आक्टर्स का भी नहीं होता लेकिन आज मैं आपसे एक सवाल पूछा जाता ह आपकी इस फैन फालोइंग का बड़ा राज क्या है आप जादूगर हैं चमतकार दिखाने वाले हैं आकिर धेरेंद्र शास्ट्री है कौन पहली बात तो हमारी कोई फैन फालोइंग नहीं है हमारा तो पूरा परिवार है लिकिन अगर आपका मैं परिचे पूछू कि धिरेंज शास्त्री कौन है चमतकारी हैं अफ्तारी हैं कौन है धीरेंद्र शास्त्री एक साधारन इंसान है जैसे आप हैं वैसे हम हैं बस हनुमान जी के एक साधारन से सेवक हैं उसका परनाम है ये कि जो धर्म बिरोधी हैं उनके मुँपर तमाचा लग रहा है तो आपके पास ऐसा क्या गुण है मैं इस सवाल को ऐसे पूछता हूँ कि आपके पास ऐसा क्या गुण है कि हनुमान जी ने आपको चुना सच्चाई बोलने का गुण है और निडरता के साथ सच्चाई को दावे के साथ रख करके और सबको सत्च से जोडने का गुण है और ये अगर किसी भी इंसान के पास ये गुण आ जाए तो इस शुरिय दिब कृपा को वो सुता ही पा जाता आपका एक दावा है कि आप पर हनुमान जी की कृपा है जिसकी वज़ा से आप लोगों की समस्या का समधान कर देते हैं लेकिन आलोचक भी है आपके और बड़ी संख्या में है वो आलोचक वो कहते हैं कि आप एक माइंड डीडर है इस से ज़्यादा कुछ है पहली बात तो ये दावा हमने कभी नहीं किया कि हम पर ही अर्मान जी की कृपा है सब पर है सो हम पर है और दूसरी बात रही बात माइंड डीडर वाली कांच में वो मडी में बहुत अंतर होता है चमकदार दोनों होते हैं पर जो मनी काम करती है वो काच काम नहीं करता यह देश सेकुलर है लेकिन आप हिंदू राष्ट की जिद पे अड़े हैं और अपनी बात पे निडर होके क्यों खड़े अगर हिंदूस्तान में रहने वाला हिंदू राष्ट की जिद पर नहीं अड़ा तो वो हिंदूस्तानी है ही ने वो लगता है बेश्टन डीच का आदमी है अगर हिंदुस्तान में रहकर हिंदुस्तानी व्यक्ती हिंद महासागर के सन्निकट रहने बाला ही हिंदु राष्ट नहीं कहेगा तो क्या पाकिस्तान वाले कहेंगे और रही हमारी बात जिनको जो लगता हो लगने दो हम अपनी बात से न कभी जुकेंगे न कभी मुड़ेंगे न कभी रुकेंगे भारत हिंदु राष्ट था है और फिर घोसत रहोकर रहेगा लेकिन सविधान में सभी धर्मों को समान अदिकार मिला है सेकुलर है हमारा देश तो सिरफ हिंदु के आधार पर देश कैसे हो सकता है पंत निरपेक्ष राष्ट है संविधान में 125 बार पत्रकार महोद है संसोधन लगभग हो चुका है 126 बार हिंदु राष्ट के लिए भी होना चाहें असाउध दिनोवेसी आपको बहुत प्रेम करते हैं बहुत प्यार करते हैं और वो इतना प्रेम करते हैं और उन्होंने क्या कहा है मैं सुनाना चाहता हूं आपको असाउध दिनोवेसी सांसद हैं MIM के और आपको बहुत प्रेम करते हैं वो क्या कहते हैं सुनिये जरा कैसे आप कह सकते हैं कि इस देश को ऐसा बना देंगे कैसे बनाएंगे आप हम बेट करके समभीधान को जला देंगे लेकिन जब आप हिंडू राष्ट की बात करते हैं इसको मुस्लिम विरूधी करार दे दिया जाता है एक psychology है songology एक कैसे psychology ऐसे है कि किसी विसणात्तनिय व्यक्ति को गिराने का बढ़िया उपाई यही है कि किसी पंथ और मजब को सामने खड़ा कर दो ताकि वो अपने मिसन में सक्सेस्फुल ना हो पाब है वो भारत में समानता की नीती ना इस्थापित कर पाब है वो रामराजी की नीती ना इस्थापित करवा पाब है और इस देश में एकता ना हो पाब है इस देश में धर्म का जो ल बुंदेल खंडी आदमी अब तो लगबख भारत का प्रतेक बागिस्वधाम से जुड़ा हुआ भक्त उस बात को जानता भी है परिवार के लोग हमारे जानते हैं ठटरी गरे सब्द का अर्थ है सत्य यथार्थ सास्वत एक दिन ठटरी सबकी बरनी है और उसकी ठटरी बर सनातन के खिलाब तो जिसको मांते तीक जिन लोगों का आपने नाम लिया आपके एक मिट्र है शेक mutual खान शेक मुबारक कशना आपके मिट्र एट अच्हा 500 600 मुसल्मान परिवार हमारे से से ये भी हम आपको बता देते हैं हर पंत के लोग हमसे जुड़े हुए हैं और उनमें कोई दोस नहीं है और अभी जहां कता करके आए वहां मुसलमान ने तो फूल वर्षा करके हमारा स्वागत भी किया और हिंदू राष्ट का भी स्वागत किया यही तो पदेशानिया है आप से कई لوगों को अपक्रिशिन को हिंदू बना देते हैं मुसलमान को हिंदू बना देते हैं हम किसी को भी धर्म बापसी नहीं करवाते हम सिर्फ उनको अपने पूर्वर्व जयात करवाते हैं और पiationत कि मिता कि तरब दंगे नहीं करते हैं हम तो घर बाप से अब भाई राम जी के सरण में बिभीशन आया तो राम जी भगा देंगे क्या भगाया क्या आये तो राम जी ने गड़ा वो भी तो सत्रू का भाई था बिभीशन उन्होंने भी गले लगाया हम भी प्यारे यही करते हैं क्या गुनाय करते है शेक मुबारक बॉलीवूड बॉयकॉट की विशे पर बुल्डोजर पर वो इस तरह के विवादित बयानों उसे वो कहते हैं मैं सहमत नहीं हूँ उनके सहमत होने या ना होने से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है मित्र हैं आपकी पर मित्रता तो महबत तो महबत होती है महबत रंग और धर्म और पंत नहीं देखती महबत तो चांसे भी हो जाती है जो कभी मिलने लाइक नहीं होता है आपने बयान दिया तुम अभी भी नहीं जागे तो तुम्हे भागना पड़ेगा इसलिए निवेदन है कि सभी हिंदू एक हो जाओ और पत्थर फैकने वालों के घर बुल्डोजर चलवाओ क्यों अगर कोई पत्थर फैके तो क्या करें स्वागत करें हमने सिर्फ बिनम्रता पूर्वक कहा आत्मरक्षा हमारा यह वयान पूर्टया अहिंसात मक्ष है इसमें हिंसा को किंचत मात्र भी जगए नहीं है हमने यह नहीं कहा है कि किसी का घर मिटाओ हमने यह कहा है कि ना तुम पत्थर चलाओ ना हमसे बुल्डोजर चलवाओ आज एक दोर है आप कई लड़कियों की शादी कराते हैं जो कि बहुत नेक काम है इसकी तारीव भी में करना चाहता हूँ आप कई बच्चीयों की शादी कराते हैं गरीब लड़कियों की शादी कराते हैं लेकिन कभी आपको अपनी बेहन की शादी के लिए दूसरों की मदद मांगनी पड़ी थी कब शेक मुबारक ने आपकी मदद करी थी उन्होंने की बहुत लोगों ने उस बक्त हमारी मदद की उसमें शेक मुबारक एक ने बहुत अच्छी भूमका निवाई देखो हम आप सबको बताएं यहां जो बैठे हैं जो टीबी पर आरपार पर देखेंगे हमने अपनी जीवन काल में बहुत जंजड़ देखो आपकी महेंगी गाड़ी चलाने वाला अकसर लिक्से से घर जाता है करोड़ों अर्वों का बंगला बनाने वाला अकसर बिना छत के सोता है दुनिया को हसाने वाला अकसर अकेले में रोता है ये एक विवस्था है इस प्रक्ती की हमने अपने जीवन में बहुत अभाव देखें बहुत आसू बहा है बहुत संघर्ष आज भी संघर्ष लोगों को लगता है लोग तारीफ करते रहे जिन्दिगी बर उस दीबाल पर टंगी चित्र की लेकिन उस जो चित्र जिस कील पर टंगा रहा उसका संघर्ष किसी ने नहीं देगा आज लोगों को चुब रहे होंगे हम आज लोगों को लग रहा होगा कि ये बंठन करके टीवी पर आकर प्रवचन ठोक रहा है लेकर उसके पीछे हमने कितने संघर्ष जेले और कितने जेल नहीं रहे सनातन हमारे बाप की बाप होती हो हम सनातन अपने लिए नहीं कर रहे हैं सनातन से हमारा कोई निजी हित नहीं है कन्या विबाय 125-50 करवाने के लिए करजा उठा उठा करके हम बेटियों का विबाय कर रहे हैं उससे हमारा कोई निजी स्वारत नहीं है चार साल से निसुलक बंडारा चलवा रहे हैं इससे हमारा कोई निजी हित नहीं हो रहा है ना आस अध़क उससे भी हमारा कोई हित नहीं है हमारा सिर्प संकल्प मानवता और प्रतेक ब्यक्ति को राम से जोडने का लेकिन आपने बोला तो आप तो मुख्यमंत्री आते हैं पूर मुख्यमंत्री आते हैं कॉंग्रेस आती है बीजेपी आती है तो अब एक इमेज आती है कि अ अब तो बाबा सर्वे सर्वा हो गए है अब इनके आगे कौन दैयालू हम आपको बहुत बिनमरता पुर्वक कहें हम प्रभाव में पढ़ने वालों मैंसे नहीं है हमारे उपर पहले ही एक का प्रभाव पढ़ चुका है वो बजरंग वली का है बाकि हम प्रभाव में सर्व लोगों को हसाने वाला अकेला बैटके रोता है मैं आप से जाना चाहता हूँ कि अकेले बैटके आप क्या सोचते हैं जब रात को समय हो जाता है अकेले होते हैं 24 घंटे में हमारे 3 या 4 घंटे हैं निजी, चाहे हम सो लें, चाहे हम जो कर लें, क्योंकि वहाँ हजारों लोग आते हैं, हमें लगने लगता कि अगर हम सोते रहेंगे, तो विचारे इन पर क्या भीतेगी, आप एक शाय लेकर कि लोग आते हैं, तो हमारे अकेले और एकांत म सिर्फ दो, तीन, चार घंटे जो होते हैं, चार घंटे, अकेले क्या सोचते हैं बाबा, सनातन, लोगों का हित कैसे हो जाए, अंग्रेस पार्टी के एक बढ़े नेता है, पूर विदेश मंत्री है, सर्मान कुशीत साब, वो कहते हैं कि राम राज्ये इस इकल टू निजा इस प्राचीन, इससे भी ज़्यादा प्राचीन है, यह तो एक हमने लगभग लगभग बताया है, अब कोई अपने आप से तौलता है, यह उसकी बिचारे की मजबूरी है, राम राज्य की अगर वो कल्पना कोई आपने नाम लिया है, पवित्र मूँ से हम बोलेना नहीं चाहेंगे, अगर कोई राम राज्य को अपने उससे तौल रहा है, वो बिचारे की मजबूरी हो, तौलना भी चाहिए, बड़ों की सहारे से ही छोटे लोग अपनी इज़िद बचाते हैं, पहली बात तो हम धर्म परिवर्तन नहीं कराते हैं, दूसरी बात हम कोई अंद व विश्वास नहीं फैलाते हैं, इस देश में चादर चड़ाना सृद्धा है, इस देश में केंडल जलाना सृद्धा है, इस देश में हली उल्ला कहे के एक ब्यक्ति को पकड़कर 25 ब्यक्ति में करंट लग जाना सृद्धा है, लेकिन हनमान 40 का उपाय बताना अंद विश् हैं हमने कभी नहीं कहा कि हम चमतकारी हैं हम आज कहते हैं हमारे पास कुछ भी नहीं हनमान जी के पास सब कुछ लेकिन इतना कहते हैं कि अगर आप कहते हो कि कुछ होता नहीं है तो गीला करके भेजेंगे अगर कोई कहता कि भगवान नहीं होते ही शुरक दिबसक्तियां नहीं होती है हमने अनभाव कि आये चले आये कभी बागे सो धाम बेलकम टू यू आरोप फिर लगता है दूसरी तरफ से कि अंध विश्वास को बढ़ावा देना है अंध विश्वास विश्वास में एक बारीक लाएं बता ये समझाईए जारा इस बारीक लाएं देखो आप अनमान जी को मानते हैं बिलकुल मानते हैं क्या आप सनातनी हैं बिलकुल क्या आप दीपक जलाते हैं बिलकुल जलाते हैं ये भी अंध विश्वास तो आपकर स्वासी हैं क्योंकि वो भी अन्मान 40 पढ़ते हैं और दीपक जला रहे हैं लेकिन अब आपको तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के चैलेंज दिये जा रहे हैं पहले एक तीस लाख वाला चैलेंज ताब एक करोड़ वाला चैलेंज हो रहा है जैसे जैसे आपकी पॉपॉ हमारों का इलाज कर देते हैं तो फिर दूसरी तरफ से का जाता है कि अस्पिताल बंद कर देजिए धिरेंट शास्तित के पास ही चलिए सब लोग ठीक उल्टी बातें लोग बोलते हैं अन्मान 40 सामय है ना से रोग हरे सब अब हमारा इस चौपाई पर भरोसा है और किसी का है और यह चौपाई अगर चमतकार कर देती है इसमें दोसी हम क्यों तुलसिदाज जी की उपर आरूप लगाई है हमारे भगवान हनवान जी भी बूटी पर भरोसा करते लाय सजीवल लखन जी आई अगर ओमेसी जी आपके पास है अरजी लगवाने के लिए तो आना चाह सद गुद्धी सबको होनी चाहिए हम तो कहते हैं कि आप खबर भेजो जिन जिन को आना ओ सबका स्वागा अचा किस किस का अपने परचा मतलब नेताओं में राहूल गांदी जी का परचा खोला कि किसी का परचा जो आता है उसकी अरजी हमारी कोई निजी आस्था से परच यह परचा बना तो यह परचे की कहानी क्या है कुछ भी नहीं यह आद कभी महरसी बालमीग जी के समय से चल रही परंपरा लोगों ने अब जाना है कभी अगर आज हमारे दादा गुरू जी होते तो लोग साहिए परशनी भी नहीं कर पाते क्योंकि उस जमान में मेडिया नहीं थी हमारे दादा गुरू तो समझाओ हमारे बाप के बाप हैं वो हम जब इतने खतर ना के दो वो कितने नहीं है लेकर यहाँ पर कई लोग हैं जो अपने परचे खुलवाना चाहते हैं बिलकुल आना चाहते हैं यही कहना चाहेंगे बागेश्व धाम प्रेम जी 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 मैं फरीदाबाद से रोहितास तायर मेरे एक सवाल है आप अभी अभी कह रहे थे जब आप एकांत में होते हैं तो यह सोचते हैं कि सब का भला कैसा हो आप स्वेम बागेश्व धाम सरकार हैं धीरेंद्र कृश्व धाम सरकार लोग जानते हैं तो आप तो कुछ भी कर सकते हैं बिलकुल नहीं कर सकते हैं प्राथ्ना कर सकतेाeger आप ने जो बात रखी ध्रम निकर्श के बारे में सिरफ हिंद तो गल्कार लए मेरे क्यासे हिंदों मसलिम शीक ईसी उससे भी तो आपने हमारे हमको बहुत कम सुना है आप हमको बहुत सुनियेंगा हिंदू का मतलब कोई एक बिसेश संपरदाय नहीं हिंदू का मतलब हिंसा को